नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। study for civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
पहली एंग्लो मैसूर वॉर। अब देखो, एक तो ईयर बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, ज्यादा एग्जामिनर को लगा कि बहुत ही फंसाना है बच्चों को, तो ऐसे क्वेश्चंस आ सकते हैं। कितने भी आप इन क्वेश्चंस को बोल लो कि ये बिल्कुल याद नहीं रह सकते, पर थोड़ा अंदाजा रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। 1767 से 1769। अब बंगाल में तो इन लोगों को सक्सेस मिल गई, अच्छा खासा कॉन्फिडेंस आ गया इनको अपनी मिलिट्री स्ट्रेंथ का। इन्होंने एक ट्रीटी करी निजाम ऑफ हैदराबाद के साथ 1766 में। इन्होंने कहा जो नदरन सरकार रीजन है वो आप हमें दे दो, इसके बदले में हम आपको क्या देंगे, हम निजाम को प्रोटेक्ट करेंगे हैदर अली से। हैदर का निजाम के साथ टेरिटोरियल डिस्प्यूट चल रहे थे, नवाब ऑफ आरकॉट के साथ भी और मराठा से भी इनके डिफरेंसेस थे। अब इनकी जो आपसी ये प्रॉब्लम्स थी ना, इसका फायदा इन ब्रिटिशर्स ने उठाया। निजाम, मराठास और इंग्लिश। अब देखो कौन कौन एक तरफ हो गया है, निजाम, मराठा और इंग्लिश। किसके अगेंस्ट? हैदर अली के अगेंस्ट। फिर भी हैदर अली ने काफी कंसिडरेबल टैक्ट और डिप्लोमेटिक स्किल से ये काम लेते हैं, और ये जो हैं इन्होंने मराठास को पैसे दे दिए, मतलब उन्होंने मराठास को बोला कि आप न्यूट्रल रहो और हम आपके साथ शेयर करेंगे, जो भी टेरिटरीज हम कॉन्कर करेंगे आपके साथ शेयर करेंगे निजाम के साथ। और निजाम को भी कन्वर्ट कर लिया, अपने दोस्त बना लिया। उसके बाद उन्होंने ज्वाइन कर लिया निजाम को to attack the Nawab of Arcot. अब ये वॉर कंटिन्यूड रहा ईयर एंड हाफ से ईयर, ईयर एंड हाफ तक, और कोई कंक्लूजन इसका नहीं निकला। इसमें एक ट्रीटी याद रखनी है आपको, ट्रीटी ऑफ मद्रास। इस ट्रीटी ने बोला एक्सचेंज ऑफ प्रिजनर्स रहेंगे बेसिकली। हैदर अली ने प्रॉमिस किया, मतलब हैदर अली को इंग्लिश ने प्रॉमिस किया कि अगर कोई और पावर आपको अटैक करेगी तो हम आपको हेल्प करेंगे। सेकेंड एंग्लो मैसूर वॉर 1780-84, हैदर अली ने इंग्लिश को बोला कि आपने ट्रीटी ऑफ मद्रास की कोई बात नहीं मानी है और आपने धोखेबाजी की है। 1771 में जब इनको, इसको अटैक कर, इनको अटैक कर दिया मराठास ने, और इंग्लिश आई नहीं मदद करने, और यहाँ पे इन्होंने कहा था, प्रॉमिस की थी हेल्प। तो ये लोग ऐसे करते थे, फॉर द टाइम बीइंग चीज को आगे बढ़ा लेते थे और अपनी कोई बात ये लोग पूरी करते नहीं थे। हैदर ने एक एंटी इंग्लिश अलायंस बनाया मराठास और निजाम को मिला के। फिर उन्होंने वो फॉलो, फॉलो अप किया, एक अटैक हुआ कर्नाटक पे, आरकॉट कैप्चर कर लिया और डिफीट कर दिया इंग्लिश आर्मी को अंडर कर्नल बेली 1781 में। इस बीच में जो इंग्लिश थे सर आयर कूट के अंडर डिटैच हो गए दोनों मराठा से भी और निजाम से भी, फ्रॉम हैदर साइड। लेकिन जो हैदर था ये एकदम डटा रहा और इन्होंने इंग्लिश को एकदम अच्छे से फेस किया, चाहे हार ही गए लेकिन बहुत अच्छी खासी रेजिस्टेंस दिया। और डिफीट कहाँ हुए ये? पोर्टो नोवो, नवंबर 1781 में। फिर से इन्होंने अपनी फोर्सेस को रीग्रुप किया और इंग्लिश को डिफीट किया और कैप्चर कर लिया इनके कमांडर ब्रैथवाइट को। हैदर अली कैंसर से उनकी डेथ हो जाती है और इनके बेटे टीपू सुल्तान आते हैं और वॉर को आगे बढ़ाते हैं, लेकिन कोई पॉजिटिव आउटकम नहीं निकल के आता है। अब इससे कौन सी ट्रीटी होगी? देखो एम, एक एम तो आपने देख लिया मद्रास, अब दूसरा एम आ गया है, एम मैंगलोर। पहला एम और ये था पहली एंग्लो मैसूर वॉर का और ये दूसरी का। ऐसे याद रख सकते हो आप कुछ कुछ बना के। अब कोई कंक्लूजन तो आ नहीं रहा था, दोनों साइड्स ने क्या सोचा, भाई अब थोड़ा सा शांति करनी चाहिए हमें। निगोशिएट की उन्होंने ट्रीटी ऑफ मैंगलोर और उन्होंने कहा कि हम थोड़ा थोड़ा अपनी टेरिटरीज आप वापस ले लो जो जो हमने एक दूसरे से ले ली थी। थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर 90 और 92, 1790, 1792। एक डिस्प्यूट आ गया टीपू और state ऑफ ट्रेवनकोर के बीच में। अब क्या होता है, अप्रैल 1790 में टीपू वॉर डिक्लेयर कर देता है अगेंस्ट ट्रेवनकोर। इंग्लिश जो है जाहिर सी बात है साइड ले लेंगे अब ट्रेवनकोर की और अटैक कर देंगे टीपू पे। 1790 में टीपू डिफीट कर देगा इंग्लिश को अंडर general मीडोज। 1791 में कॉर्नवालिस आएंगे, लीडरशिप संभालेंगे और अंबुर तक जाएंगे, अंबुर और वेलोर, फिर बैंगलोर 1791 में, और फिर जाएंगे Srirangapatnam. Coimbatore they will lose it again और फिर with the support of Marathas और निजाम इंग्लिश अटैक कर देंगे श्रीरंगपट्टनम पे दूसरी बार। टीपू काफी सीरियस ऑपोजिशन ऑफर करेंगे लेकिन कॉन्सिक्वेंटली वो हार ही जाएंगे और फिर ट्रीटी साइन होगी, ट्रीटी ऑफ श्रीरंगपट्टनम। अब देखो एक एम था, दूसरा एम था, एम एम एस, बस बना लो इसको, ट्रीटीज को याद कर लो ऐसे। 1792 में ट्रीटी साइन होगी, आधी से ज्यादा माइसोरियन टेरिटरी जो है ब्रिटिशर्स ले लेंगे। बारामल, डिंडिगुल और मालाबार भी इंग्लिश ले लेंगे। मराठास को रीजन्स मिलेंगे तुंगभद्र के अराउंड और उसकी ट्रिब्यूटरीज के अराउंड, और निजाम को क्या मिलेगा, कृष्णा के, कृष्णा रिवर के अराउंड का area to beyond the Pennar river. और वॉर डैमेज 3 करोड़ रुपए भी लिया गया था टीपू के साथ, काफी ह्यूमिलेटिंग ट्रीटी थी। Fourth Anglo Mysore war, Tipu Sultan जो थे उन्होंने इंटरनेशनल कोऑपरेशन भी लेने की कोशिश करी ब्रिटिशर्स को भगाने के लिए। उन्होंने एक फ्रेंच कंपनी को थी इंडिया में, नेपोलियन, उसको अप्रोच किया और अफगानिस्तान और मॉरिशस से भी हेल्प मांगी। दूसरी तरफ ब्रिटिश ने ट्रीटी की with Marathas and Nizam on the condition, किस कंडीशन पे कि प्रॉफिट जो रिसीव हम करेंगे वॉर से उसको तीनों आपस में बांट लेंगे। वॉर होती है अप्रैल 17 1799, एंड होती है मई 4 1799 श्रीरंगपट्टनम।
को कब्जा लेते हैं ये। टीपू डिफीट हो जाता है बाय फर्स्ट, पहले तो कि, किसके द्वारा, इंग्लिश general स्टुअर्ट और फिर general हैरिस। टीपू सुल्तान की डेथ हो जाती है ब्रेवली, उनके फैमिली मेंबर्स को इंटर्न कर दिया जाता है एट वेलोर और उनके जो ट्रेजर्स थे उनको सभी इंग्लिश कॉन्फिस्केट कर लेते हैं। अब हम देखेंगे Anglo Maratha struggle for supremacy. पहला एंग्लो मराठा वॉर 1775 1782, सब आपको याद रखने हैं, मैच द फॉलोइंग में भी पूछ सकता है, ऐसे ही क्वेश्चंस आते हैं, आते रहेंगे। माधव राव की डेथ के बाद 1772 में उनके ब्रदर नारायण राव सक्सीड करते हैं एज फिफ्थ पेशवा। नारायण राव के जो अंकल होते हैं रघुनाथ रॉय, उन्होंने अपने नेफ्यू का असैसिनेशन कर दिया था और उनको अपने आप को नेम कर लिया था एज अ नेक्स्ट पेशवा, लेकिन वो कोई लीगल हायर नहीं थे। नारायण राव की जो विडो थी गंगाबाई, उनका एक बेटा होता है अब उनके हस्बैंड की डेथ के बाद। इस न्यूबॉर्न इन्फेंट का नाम रखा जाता है Sawai. Treaties of Surat and Purandar. अब जो ये रघुनाथ राव थे ये अपनी पोजीशन नहीं देना चाहते थे, इन्होंने इंग्लिश से हेल्प ली बॉम्बे में और यहाँ पे एक ट्रीटी साइन हुई, ट्रीटी ऑफ सूरत 1775। इसमें इन्होंने कहा कि हम आपको सालसीट और बसीन दे देते हैं और थोड़ा सा पोर्शन ऑफ रेवेन्यू दे देंगे सूरत और भरूच का भी, और इन इसके बदले में इंग्लिश ने क्या देंगे, 2500 सोल्जर्स। ब्रिटिश कैलकाटा काउंसिल दूसरी साइड पे एक ट्रीटी करती है, ट्रीटी ऑफ सूरत 1775, और कर्नल अपटन को, अपटॉन अपटन जैसे आप बोलना चाहें, को पुणे भेजती है इस ट्रीटी को खत्म करने के लिए, और एक और नई ट्रीटी करते हैं लोग, treaty of Purandar 1776। Regency renounce हो जाती है रघुनाथ रॉय की और प्रॉमिस होती है उनको एक पेंशन। बॉम्बे गवर्नमेंट रिजेक्ट कर देती है इसको और रिफ्यूज देती है टू रघुनाथ। अब नाइन सेवनटीन सेवेंटी सेवन में नाना फडनवीस जो हैं वो ट्रीटी को वायलेट कर देते हैं। जो कैलकाटा काउंसिल होती है, कैलकाटा काउंसिल के साथ की ट्रीटी वो वायलेट कर देते हैं और ग्रांट कर देते हैं फ्रेंच को एक पोर्ट वेस्ट कोस्ट पे। अब इंग्लिश को इस बात पे गुस्सा आता है और वो फोर्स भेज देते हैं पुणे की तरफ। इंग्लिश और मराठा आर्मीज मीट करती हैं पुणे के से के आउटस्कर्ट्स पे। इंग्लिश सरेंडर कर चुके होते हैं बाय मिड जनवरी 1779 और साइन करते हैं ट्रीटी ऑफ वडगांव, जिससे बॉम्बे गवर्नमेंट को सारी जो टेरिटरीज इंग्लिश ने एक्वायर की होती है सिंस 1775 ये वापस करनी होती है according to this treaty. Warren Hastings governor general होते हैं बंगाल के, रिजेक्ट कर देते हैं ट्रीटी ऑफ वडगांव को और अच्छे खासे सोल्जर्स को भेजते हैं अंडर कर्नल गोडार्ड, जो कि कैप्चर कर लेते हैं, जिन्होंने कैप्चर किया होता है अहमदाबाद को इन फरवरी 1779 और बसीन को दिसंबर 1780। फरवरी 1781 में इंग्लिश general कैमक के अंडर फाइनली डिफीट करते हैं सिंधियास को एट सिप्री। ट्रीटी ऑफ सालबाई देखेंगे, सिंधिया प्रपोज करते हैं नई ट्रीटी पेशवाज और इंग्लिश के बीच में, मई 1782 में साइन होती है। ये प्रोविजंस देख लीजिए मेन मेन। सालसेट जो है वो इंग्लिश का ही रहेगा इस ट्रीटी के अनुसार। जो पूरी टेरिटरी है conquered since the treaty of Purandar 1776 में जो हुई थी इंक्लूडिंग बसीन, वो मराठास को वापस दी जाएगी। पेशवा किसी भी और यूरोपियन नेशन को सपोर्ट नहीं करेंगे। और इस ट्रीटी में यह भी बात होती है कि एक पीस अग्रीमेंट साइन हुआ था basically for the next 20 years. दूसरी एंग्लो मराठा वॉर होती है 1803 1805। नाना फडणवीस की डेथ के बाद पेशवा बाजीराव मराठास को, मराठा सरदार्स को फाइट करवाते हैं अमंग देमसेल्व्स अपनी पोजीशन मेंटेन करने के लिए, लेकिन वो खुद उसी का शिकार हो जाते हैं। दोनों दौलत राव सिंधिया और जसवंत राव होलकर स्टैब्लिश करना चाहते थे अपना प्रभुत्व पूना में। सिंधिया जो थे वो सक्सेसफुल रहे इसमें, और जो डोमिनियन था सिंधिया का वो स्टैब्लिश हो जाता है बाजीराव के ऊपर। सेवनटीन, अ, अप्रैल 1801 में पेशवा जो है जसवंत राव, पेशवा जो है वो मार देता है जसवंत राव होलकर के भाई को। होलकर अटैक कर देता है पूना और डिफ-, डिफीट कर देता है army of Peshwa and Scindia, और पोजेशन ले लेते हैं लोग पूना की। बाजीराव टू जो होते हैं ये भाग जाते हैं और बसीन में जाके शरण ले लेते हैं और ब्रिटिश, ब्रिटिश के साथ ट्रीटी कर लेते हैं, जिसको बोला गया ट्रीटी ऑफ बसीन 1802। पेशवा क्या-क्या बातें मानते हैं यहाँ पे? कंपनी से एक नेटिव इन्फेंट्री को जो कि 6000 ट्रूप से कम रहेगी, वहां पे, अ, किसके प्रपोर्शन में आर्टिलरी और यूरोपियन आर्टिलरी के में जो मैन अटैच रहते थे वो वहीं पे अपनी टेरिटरीज में स्टेशन रहेगी, एक इन्फेंट्री, एक टुकड़ी, और ये कंपनी को दे देंगे टेरिटरीज और 26 लाख रुपीस की इनकम तक की टेरिटरीज कंपनी को दे देंगे। ये सरेंडर करेंगे सिटी ऑफ सूरत और सारे क्लेम्स दे देंगे फॉर जो चौथ वो लोग लगाते थे निजाम्स की डोमिनियंस पे, वो इंग्लिश को दे देंगे। कंपनी का आर्बिट्रेशन एक्सेप्ट कर लेंगे सारे डिफरेंसेस में, मतलब कोई भी आप, जो भी प्रॉब्लम या कॉन्फ्लिक्ट आएगा वहां पे कंपनी आर्बिट्रेटर होगी, और कोई एम्प्लॉयमेंट नहीं देंगे, जाहिर सी बात है किसी और यूरोपियन शक्ति को जो वॉर में रहेगी with English. Third Anglo Maratha war 1817 1819। मुझे उम्मीद है आप सारी वॉर्स के ईयर्स और उनसे रिलेटेड ट्रीटीज याद करते जा रहे होंगे और इनका नोट बनाते जा रहे होंगे। लॉर्ड हेस्टिंग के जो एक्शंस होते हैं अगेंस्ट द पिंडारीज, ये बेसिकली लुटेरे होते थे, इसको एक तरह से ट्रांसग्रेशन कंसिडर करते हैं मराठास अपनी सोवरेनिटी पे। हेस्टिंग फोर्स करते हैं पेशवा सिंधिया और भोसले को काफी ऑफेंसिव ट्रीटी साइन करने के लिए। अब मराठास रिपेंट करते हैं आखिरी बार कह लो 1817 में, और सबको इकट्ठा कर लेते हैं वो और इंग्लिश को, इंग्लिश के साथ वॉर कर देते हैं, थर्ड एंग्लो मराठा वॉर जिसको बोल रहे हैं हम। पेशवा अटैक करते हैं ब्रिटिश रेसिडेंसी पूना में। अब पेशवा जो है यहाँ पे डिफीट हो जाते हैं एट खिड़की, भोंसले सीताबल्दी में डिफीट हो जाते हैं, होलकर महिदपुर में। बाजीराव सेकंड का जो state होता है पूना का, उसको मर्ज कर देते हैं कंपनी के साथ। तो मराठा बेसिकली इनका पॉलिटिकल और मिलिट्री पावर एकदम कट ऑफ कर देते हैं। और कुछ इंपॉर्टेंट ट्रीटी साइन होती हैं, बस आपको नाम याद रखने हैं। जून 1817 ट्रीटी ऑफ पूना पेशवा के साथ, नवंबर 1817 ट्रीटी ऑफ ग्वालियर सिंधिया के साथ, जनवरी 1818 ट्रीटी ऑफ मंदसौर होलकर के साथ, और जून 1818 में पेशवा फाइनली सरेंडर कर देते हैं और मराठा जो एक कॉन्फेडरेसी होती है डिसॉल्व हो जाती है। पेशवाशिप भी यहाँ से अबॉलिश कर दी जाती है। अब हम देखेंगे कॉन्क्वेस्ट ऑफ सिंध। एटीन सेंचुरी में तारापुर अमीर से पहले सिंध पे राज होता था कलोरा चीफ्स का। 1758 में एक इंग्लिश फैक्ट्री वहाँ पे बनाई गई एट थट्टा। एक परवाना मतलब ये फरमानी हो गया, कलोरा प्रिंस गुलाम शाह ने इंग्लिश को दिया था। 1761 में गुलाम शाह इंग्लिश रेसिडेंट के अराइवल पे अपने कोर्ट में रेटिफाई कर देते हैं इस ट्रीटी को और एक्सक्लूड कर देते हैं कि बाकी कोई नहीं आएगा, सिर्फ इंग्लिश रहेंगे यहाँ पे। ये एडवांटेज इंग्लिश को मिल रहा था अच्छा खासा 1775 तक। अब क्या होगा, कोई एक रूलर आएगा जो बहुत फ्रेंडली नहीं होगा, सरफराज खान, वो इंग्लिश को बोल देता है आप अपनी फैक्ट्री वैक्ट्री यहाँ पे बंद कर दो। 1770s में बलोच ट्राइब कॉल्ड तारापुराज हिल से नीचे आती है और सेटल जाती है प्लेन्स में सिंध के। ये बहुत कमाल के सोल्जर्स थे और हार्ड लाइफ को अडेप्टेड थे। अच्छा खासा इनका इन्फ्लुएंस होता है उस रीजन में और ये लोग पावर एक्वायर कर लेते हैं। 1783 में तारापोर जो होते हैं मीर फतेह के अंदर, फतेह अली खान, मीर फतेह अली खान स्टैब्लिश करते हैं कंप्लीट होल्ड ओवर सिंध और कलोरा प्रिंस को ये लोग वनवास पे भेज देते हैं। उसके बाद जो वहाँ का दुर्रानी मोनार्क होता है वो अपने क्लेम्स जो हैं कंफर्म करता है, किसके क्लेम्स, मीर फतेह खान के, और ऑर्डर करता है कि आप, मैं आपके साथ शेयर कर लूँगा country with his brother, Mir के ब्रदर्स के साथ। पॉपुलरली उनको क्या बोलते थे, चार यार। जब मीर फतेह की डेथ हो जाती है, चार यार डिवाइड कर देते हैं किंगडम को आपस में और इनको बोला जाता है आमिर्स या फिर लॉर्ड्स ऑफ सिंध। टीपू सुल्तान के अंडर में आने के बाद जेलेसी जो होती है लोकल ट्रेडर्स की, इनको एड मिलती है, एंटी ब्रिटिश पार्टी होती है एट हैदराबाद। आमिर जो होता है अक्टूबर 1800 में, ये जो आमिर होता है ये इन्फ्लुएंस में आता है टीपू सुल्तान के। ये ऑर्डर करता है जो ब्रिटिश एजेंट वहाँ पे होता है कि आप प्लीज सिंध से चले जाओ 10 दिन के अंदर अंदर। जो ब्रिटिश एजेंट होता है, ये क्रो उनका नाम है, ये सिंध को ये चले जाते हैं यहाँ से, मतलब चुपचाप चले जाते हैं, बेइज्जती तो होती है इनकी पर चले जाते हैं ये। जून 1807 में alliance of Tilsit with Alexander one of Russia को ज्वाइन करते हैं नेपोलियन बोनापार्ट। ये जो अलायंस है इसकी कुछ कंडीशंस होती हैं, एक combined invasion of India by land route. अब ब्रिटिश जो थे वो वॉरियर, एक बैरियर क्रिएट करना चाहते थे रशिया और ब्रिटिश इंडिया के बीच में। अब यहाँ से लॉर्ड मिंटो तीन डेलीगेशन भेजेंगे, किस किस के अंडर, मेटकैफे लाहौर जाएँगे, एल्फिंस्टोन काबुल जाएँगे, मालकॉम तेहरान जाएँगे और सिंध में जाएँगे निकोलस स्मिथ, जो आमिर से मिलेंगे और एक डिफेंसिव अरेंजमेंट स्टैब्लिश करेंगे और एक अटर्नल फ्रेंडशिप का अग्रीमेंट टाइप ये साइन करेंगे और ये अग्रीमेंट होगा कि आप फ्रेंच को नहीं आने देंगे यहाँ पे। ट्रीटी को रिन्यू करते हैं 1820 में, एक आर्टिकल और यहाँ पे ऐड कर देते हैं मराठा कॉन्फेडरेसी के डिफीट के बाद। 1832 की ट्रीटी, विलियम बेंटिक जो हैं कर्नल पॉटिंगर को सिंध भेजते हैं आमिर के साथ ट्रीटी करने के लिए। प्रोविजंस क्या थे भाई, फ्री पैसेज दोगे आप सिंध का, इंग्लिश ट्रेडर्स जो जा रहे हैं इंडस की तरफ से उनको आप निकलने दोगे यहाँ से आराम से। कोई इंग्लिश मर्चेंट नहीं, जो, जो इंग्लिश मर्चेंट सेटल डाउन होगा सिंध में, पासपोर्ट्स चाहिए होंगे ट्रैवलर्स के लिए।
यहाँ पे मतलब कोई इंग्लिश मर्चेंट तो सेटल डाउन नहीं होगा और कोई भी निकलेगा तो उसको पासपोर्ट चाहिए होगा। टैरिफ रेट ऑल्टर कर सकता है आमिर अगर ज्यादा है तो, और कोई मिलिट्री ड्यू या टोल्स जो हैं डिमांड नहीं किए जाएँगे। आमिर जो हैं वो वर्क करेंगे विद राजा ऑफ जोधपुर, जो वहाँ के कोई रॉबरी का प्रॉब्लम था कच्छ में, उसको कम करने के लिए। जो ओल्ड ट्रीटीज थी वो कंफर्म की जाएँगी और एक दूसरे से जेलसी का भाव नहीं रखा जाएगा। Lord Auckland and Sindh, Lord Auckland जो गवर्नर जनरल बने 1836 में, उन्होंने सिंध को एक पर्सपेक्टिव की तरह देखा कि इंडिया को बचाना है from the possible Russian invasion, और उनको एक काउंटरैक्टिंग इन्फ्लुएंस भी डालना है अफगान्स पे। ट्रीटी ने प्रोटेक्शन दिया आमिर्स को इस कंडीशन पे कि कंपनी के ट्रूप वहाँ पे कैपिटल में स्टैब्लिश किए जाएँगे और आमिर इसका खर्चा देगा। आमिर ने शुरू में मना किया लेकिन फिर मान लिया 1838 में, और ट्रीटी ने परमिट किया इंग्लिश को वहाँ के जो इंटरनल डिस्प्यूट्स हैं, ये तो उनका काम ही था, पहले फैक्ट्री लगाओ फिर वहाँ के इंटरनल मैटर्स में चले जाओ। तो इस तरीके से सिंध जो है एक ब्रिटिश प्रोटेक्टोरेट बन जाएगा 1838 तक आते आते। ट्रिपटाइट ट्रीटी ऑफ 1838, पहली ब्रिटिश परसुएड करेंगे रंजीत सिंह को एक ट्रिपटाइट मतलब तीन पार्टी ट्रीटी। जून 1838 में ब्रिटिश मेडिएशन होगा डिस्प्यूट्स किस किस के बीच में, आमिर्स और तब जो एम्परर था शाह शुजा, वो अपना सोवरेन राइट देगा सिंध पे और एरियाज भी दिए जाएँगे एज ट्रिब्यूट। सिंध एक्सेप्ट कर लेगा सब्सिडरी अलायंस 1839 में, मतलब बड़ी फोर्स से डर के आमिर एक्सेप्ट कर लेगा फरवरी 39 में। सब्सिडरी फोर्स वहाँ पे स्टेशन की जाएगी शिकारपुर में और बुखार में, और आमिर जो है वो पे करेंगे 3 लाख एनुअली, मतलब ट्रूप्स तो उनके और पैसा देखो कौन दे रहा है। ऐसी ये थी इनकी श्रूडनेस, और आ रहे थे लोग इनकी श्रूडनेस में। अब देखेंगे हम पंजाब पे कॉन्क्वेस्ट। जब रंजीत सिंह का जन्म होता है तो 12 इंपॉर्टेंट मिसल से हमने ऊपर भी देखा था, अहलुवालिया, भंगी, ढलेवालिया, फैजलपुरिया, कन्हैया, कोरा, कोरा सिंघानिया, सिंघिया, नकिया, निशानिया, फुलाकिया, रामघरिया, सुकरचकिया और शहीद। आपको पता होना चाहिए, पूछ सकता है इनमें से बारह, चार पांच नाम देखे कि इनमें से कौन सा मिसल नहीं था, तो ऐसे you should be prepared for any kind of questions. Ranjit Singh जो हैं ये बेटे थे महान सिंह के, लीडर थे सुकरचकिया मिसल के। 1799 में रंजीत सिंह को गवर्नर बनाया गया लाहौर का बाय जमन शाह, ये रूलर थे अफगानिस्तान के। 1805 में रंजीत सिंह ने एक्वायर किया जम्मू और अमृतसर, और अपना पॉलिटिकल कैपिटल किसको बनाया, लाहौर को, और रिलीजियस कैपिटल अमृतसर को। रंजीत सिंह ने ट्रीटी ऑफ अमृतसर साइन किया था कंपनी के साथ। इसमें क्या हुआ था, जो रंजीत सिंह का सपना था ना, बहुत सिख नेशन को बहुत बड़ा बनाना, ये रुक गया था क्योंकि यहाँ पे कंपनी ने लाइंस ड्रॉ कर दी थी। तो अब इन्होंने अपनी एनर्जी लगानी स्टार्ट करी वेस्ट में और मुल्तान को कैप्चर किया, कश्मीर को, पेशावर को। रंजीत सिंह की डेथ हो जाती है 1839 में, और इनकी डेथ से जो ये प्रोसेस ऑफ डिक्लाइन है स्टार्ट हो जाता है एम्पायर का। अब यहाँ भी वॉर्स करेंगे ये। पहला एंग्लो सिख वॉर 1845-46, पहला जो एंग्लो सिख वॉर हुआ था वो क्यों हुआ था कि सिख आर्मी ने अटेम्प्ट किया था रिवर सतलुज को क्रॉस करने का। इसको इंग्लिश ने एक एग्रेसिव मैन्यूवर समझा और बस वॉर डिक्लेयर कर दिया। सिख्स को डिफीट किया गया पाँच सक्सेसिव वॉर्स में एट मुडकी, फिरोज शाह, बुढ़लेवाल, अलीवाल, सोबराव, लाहौर। मतलब लाहौर तक आते आते मतलब फेब 20 1846 तक बिना लड़ाई के ये लाहौर इनके कब्जे में आ गया था। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है पर आप देख सकते हैं बस एक बार। ट्रीटी ऑफ लाहौर मार्च 8 1846, पहला एंग्लो सिख वॉर एंड हो गया था, तो काफी ह्यूमिलेटिंग ट्रीटी साइन की थी सिख्स ने। मेन फीचर क्या थे? वॉर इंडेमनिटी 1 करोड़ से ज्यादा दी जाएगी इंग्लिश को। जलंधर डुआब जो था वो एनेक्स कर लिया कंपनी के डोमिनियंस ने, और ब्रिटिश रेसिडेंट आएगा यहाँ पे, हेनरी लॉरेंस आए थे। दलीप सिंह उनको रिकॉग्नाइज किया गया as a ruler under Rani Jindan, मतलब ये उनकी, अ, रीजेंट थी और लाल सिंह वजीर थे। सिक्स एंटायर वॉर इंडेमनिटी तो दे नहीं पाए थे तो कश्मीर को भी इंक्लूड कर दिया था, इंक्लूडिंग जम्मू, इनको बेच दिया था गुलाब सिंह को। Treaty of Bhairowal, Sikh satisfy नहीं थे ट्रीटी ऑफ लाहौर से, कश्मीर का जो ये इशू था तो उन्होंने विद्रोह किया। दिसंबर 1846 में ट्रीटी ऑफ भैरोवाल साइन हुआ। रानी जिंदन को रिमूव किया गया एज रीजेंट और एक काउंसिल रिजेंसी पंजाब में सेटअप की गई। काउंसिल में 8 सिख सरदार थे और इनका प्रेसिडेंट कौन था? कोई English resident, Henry Lawrence. Second Anglo Sikh war 1848-1849 defeat हो जाता है पहले एंग्लो सिख वॉर में। The provisions of treaty of Lahore और भैरोवाल काफी ह्यूमिलेटिंग थी सिख्स के लिए। 3 इंपॉर्टेंट बैटल हुए थे फाइनल एनेक्सेशन से पहले पंजाब के। कौन कौन से? Battle of Ramnagar led by sir Hugh Cow, commander in chief थे कंपनी के। बैटल ऑफ चिल्हनवाला जनवरी 1849, बैटल ऑफ गुजरात, और सिख आर्मी सरेंडर कर देती है रावलपिंडी। सिख्स को बैन कर दिया गया था किसी भी वेपन रखने से एक्सेप्ट फॉर कृपाण। तो इस तरीके से हमने ये सारी एंग्लो सिख वॉर्स देख ली। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की बात करें, ये स्टार्ट हुआ था लॉर्ड डलहौजी के टाइम पे। अब बेसिकली ये क्या था कि जो अडॉप्टेड सन होगा वो बन पाएगा उत्तराधिकारी अपने फोस्टर फादर की प्राइवेट प्रॉपर्टी का, बट not the state. ये था for, it was for the paramount power decide करने के लिए कि मतलब इंग्लिश डिसाइड करेंगे कि ये इस तरीके से अडॉप्टेड सन को दिया जाए ये अधिकार या नहीं। तो इस बेसिस पे जो स्टेट्स अनेक्स की गई ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। सबसे पहले सतारा, झांसी, नागपुर और जैतपुर, बुंदेलखंड, संभालपुर, बगाट। लॉर्ड डलहौजी ने अवध को एनेक्स किया था 1856 में। ये सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है इस पूरे पैराग्राफ की, तो ये आपको ध्यान रखनी है। सब्सिडरी लाइंस की बात करें तो सब्सिडरी लाइन सिस्टम था लॉर्ड वेलेस्ली ने लेके आए थे इसको, ये जो गवर्नर जनरल थे 1798 से 1805। इस सिस्टम के अंडर क्या होगा, जो एलाइंग इंडियन state का रूलर है उसको permanent stationing of British force accept करनी है अपनी टेरिटरी में और उसके लिए सब्सिडी भी देनी है।
और इंडियन रूलर को ये भी एग्री करना है कि अपने कोर्ट में, दरबार में ब्रिटिश रेसिडेंट बिठाएगा वो। जिन स्टेट्स ने एक्सेप्ट किया सब्सिडरी लाइंस, वो कौन थे? पहला कौन था? ये थे अवध 1765, फिर Nizam of Hyderabad, ruler of Mysore, ruler of Tanjore, Nawab of Awadh, Peshwa, Bhonsle Raja of Berar, Scindia, Rajput states of Jodhpur, Jaipur, Mecheri, Bundi, ruler of Bharatpur. Holkars थे लास्ट मराठा जिन्होंने ये एक्सेप्ट किया था सब्सिडरी लाइंस 1818 में। अब देखो रिलेशन ब्रिटिश के नेबरिंग कंट्री से देखेंगे, सिर्फ इंपॉर्टेंट चीजें देखनी है यहाँ पे, ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, एग्जाम में हार्डली पूछा जाता है। Anglo Bhutanese relation, Assam conquest किया 1816 में, ये काफी क्लोज कॉन्टैक्ट्स में आ गए इस state के साथ। अब यहाँ पे आपको कोई खास चीजें नहीं पढ़नी है, बस इतना ध्यान रखना है कि ये मतलब ऐसा डिस्ट्रिक्ट बन गया था जहां पे ये लोग टी गार्डन्स अपने चलाते थे, बस इतना आप ध्यान रखो। एंग्लो नेपाली रिलेशंस की बात करेंगे तो आपको बस एक ट्रीटी याद रखनी है, ट्रीटी ऑफ सगौली 1816 में, जो ब्रिटिश के फेवर में थी। नेपाल ने एक्सेप्ट कर लिया था एक ब्रिटिश रेसिडेंट काठमांडू में, और गढ़वाल और कुमाऊं दे दिया था इनको, और तराई पे अपने क्लेम्स भी अबैंडन कर दिए थे, और सिक्किम से भी ये लोग चले गए थे। That's it, और आपको कुछ भी याद नहीं रखना है इसमें, बस ये ध्यान रखना है कि लॉर्ड हेस्टिंग्स का टाइम था। एंग्लो बर्मा रिलेशंस 1823 में बर्मीज ने अटैक किया था कंपनी का आइलैंड शाहपुरी में और बॉर्डर बना लिया था वहां पे, तो पहला एंग्लो बर्मा वॉर हुआ 23-24 में, सेकंड 52 में, और थर्ड हुआ 1885 में। और जो सबसे इंपॉर्टेंट ट्रीटी है वो है यांडबू की ट्रीटी। पे करेंगी कंपनी को कॉम्पनसेशन वॉर का 1 करोड़, मतलब 1 करोड़ से कम तो ये पैसे नहीं लेते थे किसी से। सीड करेंगे कोस्टल प्रोविंसेस आराकान और तेनासरिन की, क्लेम्स अबैंडन कर देंगे असम, काचर और जैंतिया पे। मणिपुर को इंडिपेंडेंट state रिकॉग्नाइज किया जाएगा, निगोशिएट होगी कमर्शियल ट्रीटी ब्रिटेन के साथ, और एक ब्रिटिश रेसिडेंट एक्सेप्ट होगा एक एवा, और पोस्टिंग होगी किसी बर्मीज एनवॉय की कालीकट में। ट्रीटी ऑफ यांडबो जो है इसका, इसने काफी प्रेस्टीज इंक्रीज कर दी थी ब्रिटिश की और ब्रिटिश गवर्नमेंट की, और यहीं से लॉर्ड एमहर्स्ट को टाइटल मिला था अर्ल ऑफ अराकन। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है इसके। बस पहली एंग्लो अफगान वॉर ये हुई 1839 से 1842 तक, 4 साल तक। लॉर्ड ऑकलैंड थे यहाँ पे, और एंड हुई किसके टाइम पे? लॉर्ड एलनब्रो के टाइम पे। सेकंड ट्रीटी ऑफ गंडमक याद करना है आपको, 1879, ब्रिटिश और याकूब खान के बीच में। याकूब खान ने कहा कि आप ब्रिटिश रेसिडेंट हम बैठा लेंगे अपना गंड-, गंडमक में, और इंग्लिश रिप्रेजेंटेटिव हेरात में, और बाकी के बॉर्डर टाउन्स पे। बस आपको इंपॉर्टेंट चीजें ध्यान रखनी है, कौन सी ट्रीटी, कौन हारा जीता और कौन सा ईयर। अब देखो 1857 का जो रिवोल्ट है उसको माना जाता है कि लोगों ने विद्रोह किया था सबसे बड़े स्केल पे और सबसे पहला, लेकिन इससे पहले भी लोगों ने रेजिस्टेंस दिया था ब्रिटिशर्स के खिलाफ। अब इस वाले टॉपिक के लिए मैं आपको एक चीज बताती हूँ, हम यहाँ पे सिविल अपराइजिंग्स देखेंगे।
आप लोग एक मैप ले लीजिए फिजिकल और उस पे एरियाज में मार्क कर लीजिए। देखिए जो ये अपराइजिंग्स थे ये इंडिया में हर जगह नहीं थे, आपको प्रोमिनेंटली दिखाई देंगे ये बंगाल और इस सब वाले इलाके में। तो उससे आपका क्या होगा, आपका रिवीजन बहुत ईजी हो जाएगा। टाइप ऑफ क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, नाम रिवोल्ट का, ईयर भी पूछ लेता है, आपको थोड़ा सा अंदाजा जरूर क्रोनोलॉजिकल होना चाहिए। साथ में ये जरूर पूछता है कि उसका एरिया क्या था, किस क्षेत्र में वो फैला था, और उसके इंपॉर्टेंट लीडर्स के नाम पूछ लेता है। बस सबसे इंपॉर्टेंट यही है और यही हम देखते हुए चलेंगे, और वही चीजें, उतनी ही चीजें आपको पढ़नी है जो एग्जाम के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट है संन्यासी रिवोल्ट, 1770 से 1820। क्या होता है, 1770 में सूखा पड़ता है, इकोनॉमिक ऑर्डर बहुत खराब था, तो इन्होंने क्या किया, एक ग्रुप था सन्यासीज ईस्टर्न इंडिया में, वो फाइट करते हैं ब्रिटिश के अगेंस्ट। अब ये लोग पीजेंट्स हुआ करते थे, फार्मर्स थे, इनको इनकी जमीन से निकाल दिया। तो ऐसे करके ये लोग जो डिसपोजेस्ड स्मॉल जमींदार थे या कोई सोल्जर्स जिनको डिसबैंड कर दिया था, रूरल लोग थे जो पुअर थे, वो सब इकट्ठा हो गए। यहाँ पे हिंदू मुस्लिम यूनिटी देखी गई थी, देखिए, और इसको कहा जाता है as the Fakir rebellion, very important. Anand Math जो है बहुत फेमस सेमी हिस्टोरिकल नॉवल है बाय बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, ये संन्यासी रिवोल्ट पे ही बेस्ड है। और इन्होंने एक नॉवल लिखा था देवी चौधरानी, क्योंकि इस वाले रिवोल्ट में बहुत इंपॉर्टेंस देखा गया था विमेन का, तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। मिडनापुर और दालभूम, पहले तो आप ये देख लीजिए कब हुआ, 1766 से सेवनटीन, 1766 से 74 तक। ये भी सेम, देखिए कहीं ना कहीं सेम प्रॉब्लम्स नजर आएँगी आपको लोगों की। तो जमींदारी सिस्टम, नया लैंड रेवेन्यू सिस्टम, इसके अगेंस्ट ये लोग सब हथियार उठा लेंगे। अब इसमें इंपॉर्टेंट लीडर्स के नाम देख लीजिए आप, दामोदर सिंह और जगन्नाथ ढल। बस माओमारीज का रिवोल्ट, ये जो था एरिया देखिए आप सबसे पहले इसका असम वाला, और ये माओमारीज जो थे लो कास्ट फार्मर्स थे जो टीचिंग्स फॉलो करते थे अनिरुद्ध देव की। बस सिविल अपराइजिंग्स गोरखपुर, बस्ती, बहराइच, ये आपको पता चल गया कौन सा एरिया था। सेम प्रॉब्लम, जमींदार लोग, कल्टीवेटर लोग जो हैं वो इतना ज्यादा उनसे टैक्स वसूला जाता था, उसके अगेंस्ट ये लोग हथियार उठा लेंगे। गुरिल्ला फोर्सेस भी इस्तेमाल होंगी कई बार, और इस रिबेलियन को सप्रेस कर दिया गया था। और बस आ, इसमें कोई खास चीज इंपॉर्टेंट नहीं है। ढूंढिया इन बेडनूर, ये जो है ये हुआ था after the victory of Mysore in 1799, वहीं के लोकल लीडर्स होंगे, और इसको क्रश किया था वेलेस्ली ने। गंजम और गुमसर की अपराइजिंग्स, नदरन सरकार में गंजम और उसके आसपास के एरिया में रिवोल्ट हुआ अगेंस्ट ब्रिटिश। स्त्रीकरा भंज, ये एक जमींदार हैं जो इस वाले रिवोल्ट से रिलेटेड हैं। अपराइजिंग्स इन पालामऊ, अब ये आप देखेंगे सेम प्रॉब्लम, इनके लीडर देख लीजिए भूकन सिंह, ये एक चेरो चीफ थे जो रिबेलियन किया जिन्होंने, और इनकी डेथ होती है 1802 में, और फिर ये इसको ये लोग ब्रिटिशर्स काम डाउन कर लेते हैं। पॉलीगार्स रिवोल्ट, ये पॉलीगार्स साउथ इंडिया के थे। अपराइजिंग्स इन भिवानी 1809, जाट्स ऑफ हरियाणा ने विद्रोह किया था। वहाबी मूवमेंट, ये एक इस्लामिक, इस्लामिक रिवाइवलिस्ट मूवमेंट था। लीडर कौन थे? सैयद अहमद रायबरेली के। पटना इसका मेन सेंटर था। स्टार्ट हुआ 1830 में। ब-, बरेलवी की डेथ के बाद इनायत अली, विलायत अली बिहार में, टीटू मीर, डूड मियान बंगाल में इसको लीड करते हैं। कूका मूवमेंट 1840, लीडर कौन है? भगत जवाहर मल, सियान साहिब बोलते थे इनको। वेस्टर्न पंजाब वाले इलाके में ये हुआ था। बस ज्यादा चीजें जो मैं आपको इंपॉर्टेंट बता रही हूँ, बस आप वही देखते चलेंगे। पागलपंथी रिवोल्ट, ये एक सेमी रिलीजियस ग्रुप था जहां पे हजोंग और गारो ट्राइब के लोग थे। माइमेंसिंग डिस्ट्रिक्ट में पहला का बंग-, बंगाल था ये, और इनके लीडर कौन थे? Karam Shah. Nothing else is important. Moplah uprisings कौन से एरिया में था ये? मालाबार रीजन में। बस ये इंपॉर्टेंट है। पहाड़ी रिबेलियन, ये है मार्शल पहाड़ी of the Rajmahal hills in 1778। Chuar uprisings 66 से 72 चलेगा ये, फिर दोबारा से आएगा ये, और सबसे इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट अपराइजिंग यहाँ पे होएगी अंडर दुर्जन या फिर दुर्जोल सिंह 1798। कोल म्यूटनी, छोटा नागपुर प्लेटू के इनहेबिटेंट्स हैं ये, और आपको इसमें कुछ नहीं ध्यान रखना है। बूधो भगत, ये इनके लीडर का नाम आपको याद रखना है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही है इसमें। देखिए कहीं ना कहीं आप देखेंगे सेम हैवी टैक्सेस डिमांड होंगे, ये लोग रिसेंट करेंगे और फिर रिबेल करेंगे, बस सब सेम पैटर्न फॉलो होगा। हो एंड मुंडा अपराइजिंग 1820 1837, ये राजा थे पराहट के, इन्होंने ऑर्गेनाइज कर लिया था हो ट्राइबल्स को, क्योंकि सिंहभूम का इलीगल ऑक्यूपेशन किया था ब्रिटिशर्स ने। उसके बाद इसको मुंडास ने ज्वाइन किया छोटा नागपुर के, बस। और सबसे इंपॉर्टेंट आपको पता ही है बिरसा मुंडा, इनको भगवान बोला जाता है वहां पे। उलूगन, ये आपको टर्म याद रखनी है, ये एक रिलीजियस मूवमेंट की तरह स्टार्ट हुआ था। कई बार वो ये डायरेक्टली पूछ लेगा उलूगन किससे रिलेटेड था। संथाल रिबेलियन, सिद्धू कानू दो भाई थे जिन्होंने प्रोक्लेम किया था कि हम कंपनी रूल खत्म करेंगे भागलपुर और राजमहल वाले इलाके में। भील रिवोल्ट्स, ये वेस्टर्न घाट्स वाले इलाके में थे। रंपा रिबेलियन 1879, मद्रास प्रेसिडेंसी के में जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उनके अगेंस्ट ये हिल ट्राइब्स थी रम, रंपा एरिया की। और रंपा रिबेलियन 1922 में भी हुआ। फिर ये एक ट्राइबल अपराइजिंग थी। और Alluri Sitaram Raju, Godavari agency of Madras presidency, ये इनके लीडर थे। फिर अगस्त 1922 में तक ये चला और फिर ये इनको पकड़ लिया था मई 94 में, तो ये दब गया था रिवोल्ट। तो ये हमने देख लिया सब इंपॉर्टेंट, बस इतना आपको ध्यान रखना है, मैप आपको बना लेना है।
अब हम देखेंगे revolt of 1857, most important, कहीं से क्वेश्चन आया ना है, यहाँ से क्वेश्चन जरूर आता है। First Indian war of independence बोलते हैं इसको, सिपॉय म्यूटिनी या फिर इंडियन रिबेलियन। ये एक आर्म्ड रिवोल्ट था, मतलब हथियार उठाए गए थे अगेंस्ट ब्रिटिश रूल। दो साल तक चला अलग-अलग रीजंस में। सबसे पहले इसके रीजंस देख लेंगे हम, अलग-अलग स्तर पे अलग-अलग रीजंस थे। सबसे पहले थे इकोनॉमिक कॉजेस। अब भाई ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या किया था आके, ये लोग एक्सप्लॉइटेटिव थे ही नेचर से, इन्होंने इंडस्ट्रियल बिजनेस इंडिया का एकदम खराब कर दिया था। कम पैसे देते थे ये वर्कर्स को और उनको और ज्यादा लेबर करवाते थे उनसे। 1813 में कंपनी ने एक one way free trade policy adopt कर ली। रेल ये लोग लेके आए थे अपने बेनिफिट के लिए, तो रूरल एरिया की इंडस्ट्रीज तो पहले डिस्ट्रॉय हो गई। लोअर क्लास फार्मर की कंडीशन, लेबरर्स की कंडीशन एकदम बद से बदतर हो गई थी, और बल्कि राजा और नवाब जो थे उनकी भी हालत इन्होंने टाइट कर दी थी एकदम। पॉलिटिकल कॉजेस देखें तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बहुत सारे पॉलिसीज होती थी, जैसे कि इफेक्टिव कंट्रोल हमने देखा था, सब्सिडरी अलायंस देखा हमने, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स देखा, इसकी वजह से भी काफी गुस्सा था लोगों में। एडमिनिस्ट्रेटिव कॉजेस की बात करें, करप्शन बहुत ज्यादा था कंपनी के एडमिनिस्ट्रेशन में, पुलिस में छोटे-छोटे जो ये ऑफिशियल्स होते थे ये बहुत ब्राइब वगैरह लेते थे, इसकी वजह से भी गुस्सा था। Social religious causes, Christian missionaries जो थे ये भेजे गए थे इंडिया में कि आप कन्वर्ट कीजिए इंडियंस को इनटू क्रिश्चियंस, तो सबसे मतलब अटैक कर रहे थे वो सोसाइटी पे। विडो रीमैरिज, विमेन्स एजुकेशन, तो इसको ये अच्छे स्टेप्स थे, लेकिन इंडियन जो सेक्शन था वो इसको एज एन इंटरफेरेंस कंसिडर कर रहा था कि आप आके हमारे इंटरनल मैटर में दखल दे रहे हो। सिपॉइज में बहुत ज्यादा डिसकंटेंट था। अब जो कंडीशन थी सर्विस की कंपनी की आर्मी में, वहां पे रिस्ट्रिक्शंस बहुत थे, मतलब आप अपने कास्ट के बैजेस नहीं पहन सकते थे, मूछे रखने पे मना कर देते थे ये लोग, ऐसे ऐसे बहुत सारी चीजें थी। फिर उसके बाद ये था कि फॉरेन अलाउंस जो था, सर्विस अलाउंस जो था, वो भी नहीं दे रहे थे ये लोग। जो बाहर जाने में सर्विस करते हैं उसका भत-, भत्ता दिया जाता था, जैसे सिंध और पंजाब में। अब भाई जो हमने देखे थे इन्होंने इतने सारे एनेक्सेशन किए, इतने सारे वॉर लड़े, तो उसमें इंडियंस भी तो इन्वॉल्व थे। फिर एनेक्स कर लिया इन्होंने अवध को। फिर उसके बाद क्या हुआ, र्यूमर्स आ गए कि एनफील्ड राइफल जो है उसको मुंह से तोड़ के उसको, अ, खींच के फेंकना होता था, उसके ऊपर एक जो रैपर होता था उसमें बोला जाता था कि पिग फैट है और काउ फैट है, उसके मीट से बना है वो, तो उसकी वजह से बहुत ज्यादा रिलीजियस सेंटिमेंट हर्ट हो रहे थे हिंदूज और मुस्लिम्स के। अब ये सबसे इमीडिएट ट्रिगर कॉज ये रहा। तो जो रेवोल्यूशन था वो इनिशिएट हुआ, मंगल पांडे थे बैरकपुर कंटोनमेंट के, 29 मार्च 1857 में उन्होंने नई जो एक कार्ट्रिजेस आई थी इनके ऊपर अपनी वॉइस उठाई इनके अगेंस्ट, और इनको इन्होंने कैप्चर कर लिया। कोई भी इंग्लिशमैन जो जाता था इनको कैप्चर करने उसको ये मार देते होते थे, तो इनको फांसी लगी थी, दिखाया भी है मंगल पांडे मूवी में।
अब इनको फांसी लगने की वजह से एटमॉस्फेयर फैल गया पूरा रेवोल्यूशन का पूरी कंट्री में। सिक्स्थ मई 1857 इन्होंने प्रोटेस्ट किया नई कार्ट्रिजेस के अगेंस्ट सोल्जर्स ने, तो उनको 10 साल का इंप्रिजनमेंट दे दिया। टेंथ में से जो सोल्जर्स हैं उन्होंने जेल तोड़ दी और उन्होंने स्टार्ट कर दिया मारना ब्रिटिशर्स को। अब मेरठ से सक्सेस हुआ, मेरठ से ये स्टार्ट हुआ, सोल्जर्स ने मूव करना स्टार्ट किया दिल्ली और वहां पे दिल्ली का इन्होंने पोजीशन ले लिया। इस टाइम पे इंडिपेंडेंस अनाउंस हो गई इटावा में, अलीगढ़ में, आजमगढ़ में, गोरखपुर में। बहादुर शाह जफर, इनको एक सिंबॉलिक हेड के तौर पे देखा गया। अब इसमें बहुत ज्यादा चीजें कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको बस सेंटर्स और उनके लीडर्स जरूर देखने हैं। ये मैच the following में और कैसे भी पूछे जा सकते हैं। कानपुर नाना साहेब, लखनऊ बेगम हजरत महल, रोहिलखंड खान बहादुर, बिहार कुंवर सिंह, फैजाबाद मौलवी अहमदुल्ला, मथुरा देवी सिंह, मेरठ कदम सिंह, ग्वालियर तांत्या टोप, इलाहाबाद लियाकत अली, बागपत शाहमल, झांसी लक्ष्मीबाई। अब एक्चुअली इनको एम्परर जो थे दिल्ली के, इनको फॉर्मली हेड बनाया जा रहा था। जो लीडरशिप थी दिल्ली में वो थी जनरल बख्त खान के अंडर। सप्रेस कर देंगे ये लोग। लॉर्ड केनिंग उस टाइम पे वाइसरॉय थे और उन्होंने आर्मी बुलाई जनरल नील के अगेंस्ट, जनरल नील को लीड करते हुए, और रेवोल्यूशन जो थे बनारस और इलाहाबाद में क्रश कर दिया। Commander in chief general Anson, इन्होंने ऑर्डर किया कि लोगों को मर्डर करो आप फिरोजपुर, जलंधर, फुलवार, अंबाला में, और वायलेशन जो करेगा मिलिट्री रूल्स का उनको कैनन्स में तोपों से बांध के मतलब ब्लू कर दो, उड़ा दो। इस तरीके से इन लोगों ने सप्रेस किया। देखिए रिजल्ट क्या रहा, पहला मेजर चेंज ये रहा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया 1858, जिससे ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों से पावर लेके सौंपी गई किसको, ब्रिटिश क्राउन को। तो ये हम मतलब पॉलिटी में अलग से देखेंगे, पर अभी हमें सिर्फ इतना पता होना चाहिए। तो सारी इंपॉर्टेंट बातें आपको रिवोल्ट की पता चल गई। अब हम देखेंगे सोशियो रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट्स के general फीचर्स। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इससे भी जो नेचर ऑफ क्वेश्चंस है वो ये है कि पर्टिकुलर मूवमेंट किस लीडर ने स्टार्ट किया था, किस एरिया में कॉन्सेंट्रेटेड था और कुछ उनके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। रिफॉर्म मूवमेंट्स दो तरह की थे। एक तो था रिफॉर्मिस्ट मूवमेंट, जैसे कि ब्रह्मो समाज, प्रार्थना समाज, अलीगढ़ मूवमेंट, ये सब, और कुछ थे रिवाइवलिस्ट मूवमेंट, आर्य समाज और देवबंद मूवमेंट जैसे। दोनों ही मूवमेंट चाहे दोनों एक दूसरे से अलग हों या कुछ सिमिलर हों, लेकिन इनकी जो ये अपील थी वो ये थी कि जो लॉस्ट प्योरिटी है, जो रिलीजन्स ने लूज कर दी है, उसको ये लोग रिफॉर्म करना चाहते थे। और इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या था कि कौन कितना एम्फेसिस डाल रहा है, किस डिग्री पे एम्फेसिस डाल रहा है, ट्रेडिशन पे, रीजन पे और कॉन्शियंस पे।
इनके दो ऑब्जेक्टिव्स थे। पहली बात तो विमेन की कंडीशन इंप्रूव करना, दूसरा सोसाइटी से अनटचेबिलिटी रिमूव करना। सती ट्रेडिशन की बात करें तो राजा राममोहन रॉय सती सिस्टम को उन्होंने ग्रोस इनजस्टिस बताया था विमेन के लिए और बोला था कि बहुत ही शेमफुल है ये पूरी हिंदू सोसाइटी के लिए। उन्हीं के एफर्ट से 1829 में विडोज को रोका गया था, मतलब जिंदा जला दिया जाता था अपने हस्बैंड की डेथ के बाद। पहले ये इंप्लीमेंट हुआ बंगाल में और फिर मद्रास में और फिर बॉम्बे में। फीमेल इन्फेंटिसाइड को प्रिवेंट किया गया। भाई क्या होता था, फीमेल इन्फेंट्स को इमीडिएटली बर्थ के बाद मार दिया जाता था। अपर क्लास में ये प्रैक्टिस बहुत कॉमन थी बंगालीज में और राजपूत्स में। तो जो बंगाल रेगुलेशंस आए 1795 और 1804 में, उन्होंने बोल दिया ये बिल्कुल इलीगल है and it is equivalent to murder, and yes of course it was. और अगर आज भी ऐसे केसेस हैं तो yes it is. Some laws made in 1870, 1870 में भी कुछ लॉज बनाए गए फीमेल इन्फेंटिसाइड को प्रिवेंट करने के लिए। चाइल्ड मैरिज पे भी बहुत सारे एक्ट्स आए थे, आप देख सकते हैं नेटिव मैरिज एक्ट है, सिविल मैरिज एक्ट 1872 का। एक पारसी रिफॉर्मर थे बी एम मालाबरी, इन्होंने काफी काम किया था। एज ऑफ कंसेंट एक्ट 1891 का इन्हीं के एफर्ट से लाया गया था, जहां पे मैरिज जो होती थी लड़कियों की वो बिलो 12 इयर्स नहीं हो सकती थी। फिर आया शारदा एक्ट 1930, जिसने फिर इसको 18 इयर्स किया और 14 for boys and girls, 14 for girls and 18 for boys. आपको थोड़ा क्रोनोलॉजी याद रखनी है कि जैसे पहले एज ऑफ कंसेंट एक्ट आया, फिर शारदा एक्ट आया, बाकी आपको थोड़ा लीडर्स के नाम भी याद रखने हैं। विडो रीमैरिज, ब्रह्मो समाज ने काफी इस बात पे मुद्दा उठाया था कि विडो रीमैरिज होनी चाहिए और पंडित ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने काफी एफर्ट किए थे, उन्हीं के एफर्ट से हिंदू विडो रीमैरिज एक्ट लाया गया था और इसने विडोज को दोबारा शादी करने का इसको लीगल बना दिया था। विमेन की एजुकेशन पे काफी काम हुआ। क्रिश्चियन मिशनरी सबसे पहले सेटअप हुई कैलकाटा फीमेल जुवेनाइल सोसाइटी में 1819 में, और बेथून स्कूल जेईडी बेथून ने ये इसके फाउंडर थे कैलकाटा में 1849 में। पंडित ईश्वर चंद्र विद्यासागर एसोसिएटेड थे 35 गर्ल्स स्कूल से बंगाल में और इनको काफी पायनियर माना जाता है विमेन्स एजुकेशन में। Charles Wood's dispatch for education very important 1854, ये हम डिटेल में पढ़ेंगे आगे चल के। इसने काफी स्ट्रेस ले किया था for the need for female education. 1914 में विमेन्स मेडिकल सर्विस ने भी काफी काम किया था नर्सेज और मिडवाइव्स को ट्रेन करने के लिए। मिडवाइव्स होती हैं जो चाइल्ड बर्थ में हेल्प करती हैं। तो इस तरीके से ये हमने देख लिया। अब हम देखेंगे इन सब general सर्वे देखेंगे हम सोशियो कल्चरल रिफॉर्म मूवमेंट्स का और उनके फीचर्स। राजा राममोहन रॉय और ब्रह्मो समाज। देखिए, राजा राममोहन रॉय को बोला जाता है father of Indian renaissance, maker of modern India and a man of versatile genius. इन्होंने लिखी थी गिफ्ट टू मोनोथीस्ट्स 1809 में और ट्रांसलेट किया था उसको बंगाली में द वेदास और फाइव उपनिषद्स को।
1814 में इन्होंने आत्मीय सभा सेटअप की थी, या फिर सोसाइटी ऑफ फ्रेंड्स बोल लीजिए इसको, मोनोथीस्टिक आइडियाज वेदांता के प्रोपोगेट करने के लिए। और देखिए इन सबका कॉमन एक एजेंडा होता था, आइडोलेट्री के अगेंस्ट, कास्ट रिजिडिटीज के अगेंस्ट, मीनिंगलेस रिचुअल्स के अगेंस्ट। इनकी बुक थी परसेप्ट्स ऑफ जीसस। इन्होंने बोला था कि मॉरल और फिलोसफिकल मैसेज जो है न्यू टेस्टामेंट का, उसको सेपरेट करने की कोशिश की थी। राजा राममोहन रॉय ने ब्रह्मो समाज की, ब्रह्मो सभा की स्थापना की अगस्त 1828 में, बा-, बाद में इसका नाम रखा गया ब्रह्मो समाज। एंटी सती स्ट्रगल अभी हमने ऊपर भी देखा था, इन्हीं के एफर्ट से स्टार्ट हुआ था। राजा राममोहन रॉय ने काफी कुछ कंट्रीब्यूशन दिया मॉडर्न एजुकेशन के लिए। उन्होंने डेविड हैरे को सपोर्ट किया था, इन्होंने फाउंड किया था हिंदू कॉलेज 1817, कितना पुराना है कॉलेज देखिए। और रॉयज का जो इंग्लिश स्कूल था वहां पे मैकेनिक्स भी पढ़ाई जाती थी और वॉल्टेयर की फिलोसफी पढ़ाई जाती थी। 1825 में इन्होंने वेदांता कॉलेज स्टैब्लिश किया था। इनकी क्रोनोलॉजी याद रखिएगा प्लीज। और ये बहुत मल्टीलिंग्विस्ट आदमी थे ये, इनको बहुत सारी लैंग्वेजेस आती थी। देखिए Sanskrit, Persian, Arabic, English, French, Latin, Greek and Hebrew. Debendranath Tagore और ब्रह्मो समाज की बात करें तो राममोहन रॉय की डेथ हो जाती है। महारा-, महर्षि देवेंद्रनाथ टैगोर, ये फादर थे रविंद्रनाथ टैगोर के, ये एक नई लाइफ इंस्टिल करते हैं ब्रह्मो समाज में और काफी शेप देते हैं इस थीस्ट मूवमेंट को, जो बाद में ज्वाइन कर लिया था ब्रह्मो समाज इन 1842। टैगोर जो है पहले ज्ञानवर्धिनी सभा और तत्वबोधिनी सभा के हेड थे, जो कि 1839 में स्थापित हुई थी, जो कि एक पब्लिश करते थे बंगाली मैगजीन तत्वबोधिनी पत्रिका, उसी के नाम से सभा का नाम था। 1843 में इन्होंने डिबेट किया था from Alexander Duff and the Presbyterian church. इसके बाद से क्रिश्चियन प्रीस्ट ने स्टार्ट कर दिया था हिंदू रिलीजन को डिफेम करना। केशव चंद्र सेन और ब्रह्मो समाज की बात करें तो केशव चंद्र सेन को आचार्य बनाया गया था बाय हुम, बाय देवेंद्रनाथ टैगोर, जब इन्होंने ज्वाइन किया समाज इन 1858। इनको बहुत से आइडियाज नहीं पसंद आते थे सेन के, जो इनको काफी रेडिकल लगते थे, जैसे cosmopolitisation of the Samaj meetings, inclusion of teachings from all religions, और इनके काफी व्यूज थे स्ट्रॉन्ग किसके अगेंस्ट, कास्ट सिस्टम के अगेंस्ट, और ये काफी सपोर्ट करते थे इंटरकास्ट मैरिजेस को भी। तो इनको ऑफिस से निकाल दिया गया 1865 में। इन्होंने और इनके कुछ फॉलोअर्स ने ब्रह्मो समाज ऑफ इंडिया बना लिया एक अलग 1866 में, और जो ये पुराना वाला समाज था इसको बोले, बोला जाने लगा आदि ब्रह्मो समाज। 1878 में अब इन्होंने क्या किया, अपनी 13 साल की बेटी को, जो कि एक माइनर थी, कोई हिंदू महाराजा थे कूच बिहार के, उनसे बिहार के, उनसे शादी कर दी। तो इसकी वजह से भाई इसके तो अगेंस्ट ये लोग काम कर रहे थे, और देखिए खुद ही इन्होंने ऐसा काम कर दिया। 1878 में जो डिस्गस्टेड फॉलोअर्स थे, मतलब जो इनसे डिस्गस्ट हो गए थे, उन्होंने एक नई ऑर्गेनाइजेशन बना ली। मतलब जब इन्होंने अपनी बेटी की शादी करा दी तो उसके बाद इनके फॉलोअर्स ने साधारण ब्रह्मो समाज बना दिया। पंजाब में दयाल सिंह ट्रस्ट जो था वो ब्रह्मो आइडियाज को प्रोपोगेट करता था और वहां पे एक कॉलेज भी खुला था, दयाल सिंह कॉलेज लाहौर में 1910 में। तो ये वाली चीजें इसमें से इंपॉर्टेंट थी। प्रार्थना समाज की बात करें तो 1867 में केशव चंद्र सेन ने हेल्प किया था आत्माराम पांडुरंग को, इन्होंने फाउंड किया था प्रार्थना समाज बॉम्बे में। देखिए थोड़ा एरिया भी याद रखिएगा कहाँ पे कौन सी ऑर्गेनाइजेशन लोकेटेड थी। प्रिकर्सर क्या था प्रार्थना समाज का? परमहंस सभा, जो कि 1849 में स्टार्ट हुई थी महाराष्ट्र में। महादेव गोविंद रानाडे ने ज्वाइन किया समाज 1870 में, और बाकी लीडर्स देख लीजिए, आरजी भंडारकर, एनजी चंदवरकर, धोंडो केशव कार्वे और विष्णु शास्त्री, ये चैंपियंस थे सोशल रिफॉर्म्स के अलॉन्ग विद रानाडे। और इन्होंने एक विडो रीमैरिज मूवमेंट भी स्टार्ट किया था और एक विडोज होम एसोसिएशन बनाया था इन्होंने। Young Bengal movement and Henry Vivian Derozio, एक यंग एंग्लो इंडियन थे हेनरी विवियन डेरोजियो, जो हिंदू कॉलेज में पढ़ाते थे। ये लीडर थे और इंस्पायरर थे इस प्रोग्रेसिव ट्रेंड के। इन्होंने इंस्पिरेशन ड्रॉ की थी फ्रेंच रेवोल्यूशन से, और इन्होंने अपने जो इनके बच्चे थे जिनको ये पढ़ाते थे उनको इन्होंने इंस्पायर किया था to think freely and rationally. इन्होंने बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस फाउंड की थी, जैसे कि academic association, society for the acquisition of general knowledge, और इन्होंने एंग्लो इंडियन एसोसिएशन और डिबेटिंग क्लब भी फाउंड किया था। मतलब because he wanted कि सब लोग क्वेश्चन करें सारी अथॉरिटी को, लव, लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रीडम पे बात करें, तो उसके लिए इन्होंने एक डिबेटिंग क्लब भी खोला था। इनकी डेथ की वजह से ये मूवमेंट एकदम शैटर हो गया था। बाल शास्त्री जाम्बेकर की बात करें तो ये पायनियर थे, देखिए बॉम्बे में, जर्नलिस्ट थे ये बेसिकली। इन्होंने ब्राह्मणिकल ऑर्थोडॉक्सी को अटैक किया था और ट्राई किया था पॉपुलर हिंदुइज्म को रिफॉर्म करने के लिए। इन्होंने एक न्यूज़पेपर स्टार्ट किया था, न्यूज़पेपर वेरी इंपॉर्टेंट, दर्पण 1832 में। फिर इन्होंने दिग्दर्शन स्टार्ट किया, जो काफी साइंटिफिक सब्जेक्ट्स पे भी आर्टिकल्स इसमें पब्लिश होते थे। इन्होंने Bombay native general library start की, नेटिव इंप्रूवमेंट सोसाइटी स्टार्ट की, और ये फ-, पहले प्रोफेसर थे हिंदी के एलिफेंस्टन कॉलेज में। उसके अलावा ये कुलाबा ऑब्जर्वेटरी के डायरेक्टर भी थे। तो he was a man of multiple talents. Paramhans Mandali 1849 Maharashtra, most important founders were Dadoba Pandurang, Mehtaji Durgaram. ये सीक्रेट सोसाइटी के तौर पे स्टार्ट हुई थी, फिर उन्होंने हिंदू रिलीजन और सोसाइटी को इन general रिफॉर्म करना स्टार्ट कर दिया था। सत्यशोधक समाज एंड ज्योतिबा और ज्योतिबा राव फुले। ज्योतिबा फुले सतारा में इनका जन्म हुआ था और ये माली गार्डनर कम्युनिटी को बिलोंग करते थे। कई बार पूछ लेते हैं मैच the following में, जैसे बी आर अंबेडकर का नाम लिख देंगे, ज्योतिबा फुले का लिख देंगे, तो आपको थोड़ा पता होना चाहिए। इन्होंने कौन सा, अ, ऑर्गेनाइजेशन फाउंड की थी? सत्य शोधक समाज, ट्रूथ सीकर सोसाइटी भी बोलते हैं इसको, 1873 में। इनके एम देख लीजिए, social service, spread of education. और ये राजा बलि को एज अ सिंबल यूज करते थे as oppose to Brahmin symbol of Ram. ये एक पायनियर थे विडो रीमैरिज के और इन्होंने काफी विडो होम्स वगैरह भी खोले थे। इनको टाइटल ऑफ महात्मा मिला था, वेरी इंपॉर्टेंट, मार्क करो इसे।
इनके सोशल वर्क के लिए। इनके वर्क थे सार्वजनिक सत्य धर्म और गुलामगिरी, तो बहुत फेमस है। Servants of India society Gopal Krishna Gokhale, एकदम आपके पास दिमाग में तुरंत नाम एसोसिएट हो जाने चाहिए, इतना याद करके जाना एकदम, क्वेश्चन गलत होने की कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। इन्होंने servants of India society found की 1905 में, किसकी हेल्प से? एम जी रानाडे की हेल्प से। 1911 में इन्होंने पब्लिश किया था हितावदा। गोखले की डेथ के बाद श्रीनिवास शास्त्री प्रेसिडेंट बन गए थे सोसाइटी के। Social service league Narayan Malhar Joshi, Malhar Joshi जैसे भी बोलना चाहें आप, बॉम्बे में। रामकृष्ण मूवमेंट एंड स्वामी विवेकानंद, जो रामकृष्ण परमहंस की टीचिंग थी, ये ये पुअर प्रीस्ट थे काली टेम्पल इन दक्षिणेश्वर में, कलकत्ता में, ये बैकग्राउंड है रामकृष्ण मूवमेंट का बेसिकली। इन्होंने एक्सपीरियंस किया था स्पिरिचुअल ट्रांसेस, मतलब एक्सटेसी, ये एक मतलब अपनी ही मस्ती में रहते थे बहुत अर्ली एज से। इनके दो ऑब्जेक्टिव थे इस मूवमेंट के, to bring into existence a band of monks dedicated to a life of renunciation and practical spirituality, मतलब एक ऐसे संतों का समूह बनाना जो कि डेडिकेटेड हैं एकदम लाइफ ऑफ रेनंसिएशन के लिए, मतलब जो सब कुछ छोड़ चुके हैं और प्रैक्टिकल स्पिरिचुअलिटी में बिलीव करते हैं। और इसी तरीके से इस सबको लेते हुए इनको टीचिंग्स करनी थी, प्रीचिंग करनी थी, फिलैंथ्रोपिक वर्क करना था, चैरिटेबल वर्क करना था, सारे लोगों को एक नजर से देखना था और as veritable manifestations of the divine. इन्होंने खुद फाउंडेशंस ले की थी रामकृष्ण मठ की, और, अ, इनका यंग मोनास्टिक डिसाइपल थे इनके साथ, और जो इनका सेकंड ऑब्जेक्टिव था वो टेकअप किया स्वामी विवेकानंद ने इनकी डेथ के बाद, जब स्वामी विवेकानंद ने फाउंड किया Ramakrishna mission in 1897, very important. Narendra Dutt नाम था स्वामी विवेकानंद का, जिनको बाद में स्वामी विवेकानंद के नाम से जाना जाने लगा। इनका मिशन था कि ये गैप फिल करना चाहते थे between Parmarth that is service and vyavahar. This is such a beautiful message, और between spirituality and day to day life. Vivekananda believed in fundamental oneness of God. और रिलीजियस कॉन्फ्रेंस हुई थी, बहुत फेमस है, सबको पता है, शिकागो में 1893 में, जहाँ पे इन्होंने बहुत कमाल का इंप्रेशन दिया था, बहुत बढ़िया ओरेटर थे ये। 1897 में इन्होंने रामकृष्ण मिशन, ये हमने देख चुके हैं हम ऑलरेडी, और आज तक ये सब स्कूल्स, हॉस्पिटल्स, डिस्पेंसरीज इनके नाम से चल, चली आ रही हैं। दयानंद सरस्वती इन आर्य समाज, फाउंडर आर्य समाज के कौन थे? दयानंद सरस्वती। पहली आर्य समाज की यूनिट सेटअप हुई थी बॉम्बे में 1875 में, फिर इसका हेडक्वार्टर शिफ्ट होता है लाहौर में। दोनों बातें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, उल्टा करके पूछ लेगा, सेटअप हुआ था लाहौर में, शिफ्ट हो गया था बॉम्बे में, तो आपको पता होना चाहिए। दयानंद के व्यूज पब्लिश हुए थे, बहुत फेमस वर्क है सत्यार्थ प्रकाश। इन्होंने इंस्पिरेशन ली थी वेदास से और उनको बोला था इंडियाज रॉक ऑफ एजेस, ये इनफैलिबल हैं और ये ट्रू ओरिजिनल सीड है हिंदुइज्म के। इन्होंने ही स्लोगन दिया था back to the Vedas, very important. इन्होंने अटेम्प्ट किया था नया डायरेक्शन देने के लिए एजुकेशन पे। न्यूक्लियस इनका मूवमेंट का दिया किसने? डीएवी स्कूल्स, आज भी हैं ये स्कूल्स हर जगह, दयानंद एंग्लो वैदिक स्कूल्स, जो पहला कहाँ सेटअप हुआ था? लाहौर में 1880।
में। दस गाइडिंग प्रिंसिपल्स हैं इनके, आप देख सकते हैं एक बार। गॉड प्राइमरी सोर्स है knowledge का, गॉड अलोन है जो वर्शिप के लायक हैं, वेदास ट्रू बुक है knowledge की। Arya should always be ready to accept truth and abandon untruth. धर्म की बात की थी इन्होंने। प्रिंसिपल एम था to promote world's wellbeing in the material, spiritual and social sense. हर एक को ट्रीट किया जाना चाहिए लव एंड जस्टिस के साथ। Ignorance is to be dispelled and knowledge is to be increased. One's own progress should be depend on the upliftment of all. Social wellbeing of mankind is to be placed above an individual's wellbeing. इनका जो काम था इनकी डेथ के बाद कैरी फॉरवर्ड किया लाला हंसराज ने, पंडित गुरुदत्त ने, लाला लाजपत राय ने और स्वामी श्रद्धानंद ने 1839 में। ये लाला लाजपत राय का नाम बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। आर्य समाज डिवाइड हो गया था टू पार्ट्स में, कुछ इश्यूज आ गए थे वेजिटेरियन नॉन वेजिटेरियन वाले, फूड और education type, cultured party and Mahatma, ये दो ग्रुप्स थे। सेवा सदन की बात करें, किसने फॉर्म फॉर्म किया था ये? बेहरामजी एम मालाबरी, पारसी रिफॉर्मर थे 1908 में। देखिए ये बाद की ऑर्गेनाइजेशंस हैं, तो कई बार मैच द फॉलोइंग ईयर का है ना, तो हल्का बहुत अगर बिल्कुल रटा हुआ नहीं है, थोड़ा बहुत अंदाजा है तो आपका ठीक होने का चांस ज्यादा है। इनके एक फ्रेंड के साथ मिलके Diwan Dayaram Gidumal, age of consent act इन्हीं के एफर्ट से आया था। राधा स्वामी मूवमेंट की बात करेंगे तो तुलसीराम, ये एक बैंकर थे, कहाँ से? आगरा से, जिनको शिवदयाल साहिब के नाम से जाना जाता था। 1861 में ये मूवमेंट आया था। ये आज भी जगह जगह खुले हुए हैं सत्संग वाले राधा स्वामी, सत्संग की बात की थी इन्होंने। Temple entry movement in 1924, Vaikom Satyagraha led by KP Keshava, Kerala. देखिए अब साउथ में आ गए हम, कि अनटचेबल्स जो हैं उनको आप हिंदू टेम्पल्स में जाने दीजिए, इस बात पे था। तो काफ़ी जत्थे आए थे पंजाब से, मदुरई से, और गांधी जी ने भी टूर किया था केरला का इस मूवमेंट के सपोर्ट में। तो देखिए बात का है ना ये मूवमेंट, इस टाइम गांधी जी काफ़ी एक्टिव थे नेशनलिज्म में। Indian social conference M G Ranade, Raghunath Rao Rao, और मद्रास में 1887। ये उसी टाइम बनी थी जहाँ पे वेन्यू था एज इंडियन नेशनल कांग्रेस का भी, तो इसी टाइम पे सेटअप हुई थी। और ये इनका फोकस था on the attention on the social issues of importance. Wahhabi movement, पहला रिएक्शन वेस्टर्न इन्फ्लुएंसेस जो आ रहे थे मुस्लिम्स पे, उसके अगेंस्ट जो पहला रिएक्शन था उसी को हम बोलते हैं वहाबी मूवमेंट। शाह वलीउल्लाह ने इस बात पे फोकस किया था और एक सेटअप किया था इंडियन मुस्लिम्स में कि they have to return to the true spirit of Islam. ये 1870 तक कंटिन्यू रहा था और इसका सेंटर देखिए पटना था। फराजी मूवमेंट की बात करें तो इस मूवमेंट को फराइदी मूवमेंट भी बोलते हैं। इस्लामिक पिलर्स पे इनका बहुत एम्फेसिस था। हाजी शरीयतुल्लाह 1818, ये आपको याद रखना है। और हाजी के बेटे डुडू मियान काफी रिवोल्यूशनरी बन गया था इनके अंडर ये मूवमेंट 1840 के बाद से। अहमदिया मूवमेंट की बात करें तो मिर्जा गुलाम अहमद 1889, लिबरल था काफी ये मूवमेंट, स्टार्ट हुआ था गुरदासपुर डिस्ट्रिक्ट ऑफ पंजाब से। और इनकी बुक थी एक बहरीन अहमदिया, किसकी? गुलाम अहमद की।
Sir Syed Ahmad Khan and Aligarh movement. Syed Ahmad Khan 1817 में इनका जन्म हुआ, काफ़ी रिस्पेक्टेबल फैमिली थी, मुस्लिम फैमिली दिल्ली की, लॉयलिस्ट मेंबर थे जुडिशियल सर्विस की, ब्रिटिश गवर्नमेंट के मेंबर थे ये, उनकी सर्विसेज के। रिटायरमेंट के बाद ये मेंबर बन गए इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के 1878 में, और इनकी लॉयल्टी से इनको नाइटहुड भी मिला था। ये ब्रिटिशर्स ऐसे खुश करते रहते थे इंडियंस को नाइटहुड वगैरह देके। इन्होंने स्टैब्लिश किया था मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज, जिसको बहुत फेमसली हम जानते हैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के नाम से 1875 में। इनके काफ़ी प्रोग्रेसिव आइडियाज थे। इनकी मैगजीन थी तहज़ीब उल अखलाक। ये मूवमेंट काफ़ी लिबरल था, मॉडर्न ट्रेंड देना चाहते थे ये मुस्लिम इंटेलिजेंसिया में, और बेस्ड कहाँ था? अलीगढ़ में बेस्ड था ये। देवबंद स्कूल दारुल उलूम, ये स्टार्ट हुआ देवबंद में 1866 बाय मोहम्मद कासिम नानोटवी एंड राशिद अहमद गंगोही। ये अलीगढ़ मुस्लिम के अगेंस्ट स्टार्ट हुआ था। शिबली नुमानी काफ़ी सपोर्टर थे देवबंद मूवमेंट के। इन्होंने कहा था कि इंग्लिश और यूरोपियन लैंग्वेजेस को आप इंक्लूड करो एजुकेशन सिस्टम में। इन्होंने स्थापना की थी नदवतुल उलामा और दारुल उलूम इन लखनऊ। पारसी रिफॉर्म मूवमेंट्स देखें तो रहनुमाई मज़दयासन सभा रिलीजियस रिफॉर्म एसोसिएशन 1851 में by group of English educated Parsis, और इनका एक अखबार होता था राष्ट्र गुफ्तार, जिसका मतलब है truth teller. Sikh reform reform movement की बात करें तो अमृतसर से 1873 में दो ऑब्जेक्टिव थे, मॉडर्न एजुकेशन को अवेलेबल कराओ और इंटरेस्ट सिखिज्म के प्रोटेक्ट करो। अकाली मूवमेंट, जिसको गुरुद्वारा रिफॉर्म मूवमेंट बोलते हैं, ये इसी का एक ऑफशूट था, सिंह सभा मूवमेंट का एक ऑफशूट था, मतलब इसी के अंडर स्टार्ट हुआ था। गवर्नमेंट ने ट्राई किया था बहुत रिप्रेसिव पॉलिसीज लाने, लाने से, और अकालीज ने नॉन वायलेंट सत्याग्रह भी लॉन्च किया था 1921 में, पर इसको झुकना पड़ा था बिफोर पॉपुलर डिमांड्स। तो उसके बाद सिख गुरुद्वारा एक्ट पा, पास हुआ था 1922 में। थियोसोफिकल मूवमेंट ये वेस्टर्नर्स ने लीड किया था, madam H P Blavatsky and colonel M S Olcott. ये काफ़ी इंस्पायर्ड थे इंडियन थॉट और कल्चर से। इन्होंने स्थापना की थियोसोफिकल सोसाइटी की न्यूयॉर्क सिटी में, यूनाइटेड स्टेट्स में 1875 में। फिर इनके हेडक्वार्टर्स आए एडियार, वेरी इंपॉर्टेंट। ये बिलीव करते थे in the Hindu beliefs of reincarnation and karma. और फिर ये बहुत पॉपुलर हुआ जब एनी बीसेंट इनकी प्रेसिडेंट बनी ऑलकॉट की डेथ के बाद 1907 में। फिर ये इंडिया आई 1893 में आई थी उससे पहले, और इन्होंने फाउंडेशन लेकी central Hindu college in Banaras in 1898, जहाँ पे हिंदू रिलीजन और वेस्टर्न साइंटिफिक सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते थे। और यही कॉलेज न्यूक्लियस बना जो आज हम जिसको जानते हैं बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के नाम से। 1960 में, 1916 में इसकी स्थापना हुई। अब यहाँ से मॉडर्न नेशनलिज्म स्टार्ट होगा इंडिया में। अब ये किसी एक पर्टिकुलर सिचुएशन या कॉज का रिएक्शन नहीं था, पर बहुत सारे फैक्टर्स का कंबाइंड रिजल्ट था। कोई भी चीज भाई, बहुत सारे फैक्टर्स मिलके किसी चीज को ट्रिगर करते हैं। अब क्या हो रहा था, पूरी दुनिया में फ्रेंच रेवोल्यूशन ने नेशनलिज्म पे बड़ा फोकस डाल दिया था और राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन पे। इंडियन रेनेसांस और ऑफशूट था मॉडर्नाइजेशन का जो ब्रिटिश इंडिया ने स्टार्ट किया था, मतलब they wanted कि इंडियंस ब्रिटिश बने, तो उस वो भी कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर था। और जो ब्रिटिश की इंपीरियलिस्ट पॉलिसीज थी, इनके अगेंस्ट तो स्ट्रॉन्ग रिएक्शन आ ही रहा था। प्रेस और लिटरेचर का क्या रोल था? सेकेंड हाफ जो था नाइनटीन सेंचुरी का, वहां पे इंडियन ओन्ड इंग्लिश और वर्नाकुलर न्यूज़पेपर्स जो थे, मतलब अपनी स्वदेशी भाषा के जो अखबार थे, वो बहुत सारे आए एकदम से। तो बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस भी चल रहे थे प्रेस पे, जो ये लोग थे ये लगाते रहते थे बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस, लेकिन उसके बाद भी आए। 1877 में 169 न्यूज़पेपर्स पब्लिश हो रहे थे वर्नाकुलर लैंग्वेजेस में, और इनका जो सर्कुलेशन था वो 1 लाख पहुंच गया था। प्रेस भाई क्रिटिसाइज करती थी ऑफिशियल पॉलिसीज को, लेकिन उसके ऑपोजिट ये बोलते थे कि हम सबको एक हो जाना है। न्यूज़पेपर्स, जर्नल्स, पैम्फलेट्स, ये सब हेल्प हो, भाई इनका क्या होता है मतलब, ये तो मतलब होता है कि पॉलिटिकल आइडियाज को एक्सचेंज होने में हेल्प करना। देखिए न्यूज़पेपर्स की स्टार्ट बहुत अच्छे से हुई थी, आज के टाइम में बल्कि प्रेस उतना अच्छा काम नहीं कर रही है जितना अच्छा जिस काम से ये स्टार्ट हुए थे। अब impact of contemporary movements in the world, जैसे कि हमने देखा बहुत सारी नेशंस का राइज हो रहा था, स्पेनिश और पोर्चुगीज एम्पायर्स पे साउथ अमेरिका में, नेशनल लिबरल मूवमेंट्स चल रहे थे ग्रीस में, इटली में, आयरलैंड में, तो इसकी वजह से भी बहुत फर्क पड़ रहा था। भाई जो यहाँ का एजुकेटेड क्लास था वो तो ओवरऑल चीजें देख समझ और पढ़ रहा था ना। रिएक्शनरी पॉलिसीज और रेशियल एरोगेंस थी रूलर्स की, तो भाई हम बात करते ही आ रहे हैं। भाई लिटन जो आए थे इनकी बहुत ही रिएक्शनरी पॉलिसीज थी, इन्होंने जो मैक्सिमम एज लिमिट थी आईसीएस एग्जाम की वो 21 से 19 साल कर दी थी, देखिए। और उस टाइम पे भी इंडियंस ने निकाले थे ये पेपर कितनी छोटी एज में, और पेपर होता था उनकी लैंग्वेज में। तब ये इंडियन नेशनल मूवमेंट और ये सब तो पढ़ना ही होता था इनको। ग्रैंड दिल्ली दरबार हुआ 1877 का, मतलब कंट्रीज में तो भूखा हो रखा है, सब सूखा पड़ा हुआ है, फेमाइन है, लोग भूख प्यास से मर रहे हैं और ये लोग पूरा दरबार लगा रहे हैं। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट 1878 का, आर्म्स एक्ट 1878 का, इस तरीके से काफी स्टॉर्म ऑफ रिवॉल्ट बन रहा था। और फिर आया इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी 1883 में, हम पढ़ेंगे हम सब डिटेल में। Political associations before Indian National Congress, ये भी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है। देखिए बंगाल में कौन कौन सी थी, बंग भाषा प्रशिक्षा सभा 1836 में राजा राम मोहन रॉय के साथ वाले थे, उन्होंने बनाया था ये। जमींदारी एसोसिएशन, लैंड होल्डर सोसाइटी बोलते थे इसको, जुलाई 1838, लैंडलॉर्ड्स के इंटरेस्ट को सेफगार्ड करने के लिए थी ये। बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी 1843, 1851 में भी ये जो लैंड होल्डर सोसाइटी थी और जो ये बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी थी, इनको मर्ज कर दिया, क्या बना, British India Association. India League 1875, Shishir Kumar Ghosh. Indian Association of Calcutta ने इसको सुपरसीड कर लिया था। और ये किसने फाउंड की थी, बहुत यंग नेशनलिस्ट थे बंगाल के, led by Surendranath Banerjee and Anand Mohan Bose, 1876 में, मतलब एक साल ही तक रही ये वाली, फिर ये आ गई। बॉम्बे में देखें तो पहली पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन था बॉम्बे एसोसिएशन 1852, ये कैलकाटा ब्रिटिश मॉडल पे बनी थी। पूना सार्वजनिक सभा 1867, महादेव गोविंद रानाडे। आपको क्रोनोलॉजिकल लिख लेना है ये, हर एक का नाम और उसका ईयर सामने और, अ, लीडर जो एसोसिएटेड है उससे, तो इस तरीके से आपका ये चार्ट टाइप बन जाएगा एक ऐसे।
Bombay Presidency Association Badruddin Tyabji, Firoz Shah Mehta, K T Telang 1885। और मद्रास में मद्रास महाजन सभा 1884 by M Veer Raghavachari, B Subramaniam Iyer and P Anand Charlu. ये आपको ध्यान रखनी है। अब यहाँ से हम देखेंगे इंडियन नेशनल कांग्रेस। अब इसका, इसकी स्थापना और मॉडरेट फेज का यहाँ से शुरू होना। 1870s और 1880s में एक सॉलिड ग्राउंड प्रिपेयर्ड था कि कोई ऑल इंडिया ऑर्गेनाइजेशन चाहिए हमको। फाइनल शेप इस आइडिया को दिया एक retired English civil servant A O Hume ने। 1883 में ह्यूम ने प्रोमिनेंट लीडर्स जो उस वक्त के थे उनसे अपने संपर्क बनाने स्टार्ट करे और इस साल एक ऑल इंडिया कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज की। 1884 में इन्हीं के एफर्ट से एक ऑर्गेनाइजेशन बनी इंडियन नेशनल यूनियन। इस ऑर्गेनाइजेशन ने काफी सारी कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज की जहां पे अलग-अलग रिप्रेजेंटेटिव्स आए नेशन से बॉम्बे में 1885 में, और पहली ऑल इंडिया कांग्रेस यहां पे बनी। इनके अलावा ए ओ ह्यूम के अलावा सुरेंद्रनाथ बनर्जी, आनंद मोहन बोस चीफ आर्किटेक्ट माने जाते हैं कांग्रेस के। पहला सेशन 72 डेलीगेट्स ने अटेंड किया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट पूछा जा सकता है। और प्रेजाइड किसने किया? डब्ल्यू सी बनर्जी, वोमेश चंद्र बनर्जी। इनके कुछ ग्रेट प्रेसिडेंट्स इस फेज में रहे दादा भाई नौरोजी 3 बार, बदरुद्दीन तैयब जी, फिरोज शाह मेहता, पी आनंद चार्लू, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, रमेश चंद्र दत्त, आनंद मोहन बोस, गोपाल कृष्ण गोखले और बाकी के प्रोमिनेंट लीडर्स के नाम कुछ यहाँ पे दिए हुए हैं। 1890 में कादम्बिनी गांगुली पहली वुमेन ग्रेजुएट थी कैलकाटा यूनिवर्सिटी से, डॉक्टरी की थी इन्होंने। इन्होंने एड्रेस किया कांग्रेस के सेशन को। देखिए कांग्रेस के सेशंस बहुत इंपॉर्टेंट है, हम ये टैबुलर फॉर्म में कर लेंगे सारी चीजें कवर, लेकिन आप ध्यान देते हुए इन स्पेसिफिक चीजों पे चलिएगा। साथ साथ मैं आपको हर इंपॉर्टेंट चीज बताती जा रही हूँ एग्जाम से रिलेटेड। तो अब ये आपका है रिस्पॉन्सिबिलिटी कि आप उन चीजों को कितने ध्यान से प्रिपेयर करते हैं। सेफ्टी वॉल्व थ्योरी, ये एक थ्योरी थी बेसिकली कि ह्यूम ने कांग्रेस इसलिए बनाया कि भाई लोग बाग ऑलरेडी बहुत नाराज थे, इन लोगों की ये फेमाइन हो रही है, द-, दिल्ली दरबार लगा रहे हैं, कभी कुछ कर रहे हैं, कभी कुछ कर रहे हैं, उस चीज को एक वेंट देने के लिए। और एक्सट्रीमिस्ट लीडर्स जो थे लाला लाजपत राय, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो डायरेक्ट पूछ सकता है कौन सा इनमें से लीडर थे जो सेफ्टी वॉल्व थ्योरी को एक्चुअली बिलीव करते थे, तो ये आपको याद रखना है। एम्स और ऑब्जेक्टिव्स क्या थे, ये इनिशियल स्टेज की बात हो रही है भाई, एक डेमोक्रेटिक नेशनलिस्ट मूवमेंट फाउंड करेंगे, पॉलिटिसाइज करेंगे, पॉलिटिकली एजुकेट करेंगे लोगों को, एक हेडक्वार्टर बनाएंगे मूवमेंट के लिए, फ्रेंडली रिलेशंस प्रमोट करेंगे नेशनल पॉलिटिकल वर्कर्स अलग-अलग पार्ट के कंट्री से, एक anti colonial nationalist ideology develop करेंगे, प्रेजेंट पॉपुलर डिमांड्स को फॉर्मुलेट करेंगे और यूनिफाई करेंगे लोगों को कॉमन इकोनॉमिक और पॉलिटिकल प्रोग्राम पे, कंसोलिडेट करेंगे, मतलब फीलिंग ऑफ नेशनलिज्म लेके आएंगे और इंडियन नेशनहुड को प्रमोट करेंगे। तो एक आया एरा ऑफ मॉडरेट्स, ये वो नरम दल और गरम दल वाली चीजें यहाँ से शुरू हो जाएंगी 1885 से 1905 तक। इस फेज को लिबरल फेज बोला जाता है, क्योंकि यहाँ पे जो ये बेसिकली दारोमदार था वो था किनके ऊपर, ये लिबरल थे लीडर्स बहुत, दादा भाई नौरोजी, फिरोज शाह मेहता, डी वाचा, W C Banerjee, S N Banerjee. इनका क्या था, हम कॉन्स्टिट्यूशनली एजिटेट करेंगे, हम मतलब हम दायरे में रहेंगे एकदम लॉ के, और हम धीरे धीरे ऑर्डरली पॉलिटिकल प्रोग्रेस शो करेंगे। अब इसके, इसको अचीव करने के लिए ये दो तरह से काम करेंगे। पहली बात तो एक स्ट्रॉन्ग पब्लिक ओपिनियन लाएंगे हम, एक कॉन्शियसनेस अरोज करेंगे, नेशनल स्पिरिट लेके आएंगे और फिर हम उनको एजुकेट करेंगे। दूसरा, हम ब्रिटिशर्स को परसुएड करेंगे, रिक्वेस्ट करेंगे, बेसिकली समझाने की, मनाने की कोशिश करेंगे, और गवर्नमेंट को और ब्रिटिश पब्लिक ओपिनियन को कि जो हम ये कह रहे हैं आप ये रिफॉर्म्स प्लीज लेके आइए, मतलब प्लीज वाला इसमें फैक्टर लगा हुआ है, मतलब प्रेयर एंड पिटिशन देखिए। और अगर ये नहीं माने तो हम कॉन्स्टिट्यूशनली एजिटेट करेंगे। अब एक ब्रिटिश कमेटी भी बनी थी इंडियन नेशनल कांग्रेस की, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, लंदन में 1899 में। अब इन मॉडरेट नेशनलिस्ट्स का क्या कंट्रीब्यूशन था, देखिए, एक इकोनॉमिकली इन्होंने बहुत कमाल का क्रिटिक पेश किया ब्रिटिश इंपीरियलिज्म का, जैसे कि दादा भाई नौरोजी, आरसी दत्त, दिनशा वाचा, इन्होंने एनालाइज किया कि एक्चुअली ब्रिटिश रूल इंडिया की इकोनॉमी के साथ क्या कर रहा है, और इन्होंने एक थ्योरी पुट फॉरवर्ड की, that was drain theory. कितने, किस गजब के तरीके से ब्रिटिशर्स एक्सप्लॉइट कर रहे हैं इंडियंस को। तो ये इनका मुझे, मुझे पर्सनली सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्ट्रीब्यूशन ये वाला इनका लगता है, without any doubt. Constitutional reforms और प्रोपेगेंडा किया इन्होंने अच्छा खासा लेजिस्लेचर में। लेजिस्लेटिव काउंसिल्स में कोई रियल ऑफिशियल पावर नहीं थी 1920 तक। पहली legislative central, central legislative council expand हुई 1861 काउंसिल्स ऑफ इंडिया एक्ट से। उसके बाद गवर्नर जनरल के अलावा 6 से 2 एडिशनल मेंबर्स अरेंज किए गए। मतलब 1862 से 1892 तक देखिए आप 30 साल के टाइम पीरियड में 45 इंडियंस नॉमिनेट हुए थे केवल। इंडियन काउंसिल्स एक्ट आया 1892 का। अब ये एक और एक्ट था, ये काफी इंक्रीज हो रही थी पॉपुलैरिटी कांग्रेस, कांग्रेस की, इसकी वजह से British government was forced to pass this act. इसके प्रोविजंस देख लीजिए आप मेन मेन। ये नंबर ऑफ एडिशनल मेंबर्स का मुद्दा तो चलता ही रहेगा, अभी हमने देखा जब 30 साल में इनसे 45 हुए मुश्किल से। लेजिस्लेटिव काउंसिल्स में और प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल्स में बढ़ाए गए। इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में गवर्नर जनरल के पास अब छह, ten, ten to sixteen non officials members हो सकते थे, पहले 6 थे। नॉन ऑफिशियल मेंबर्स जो थे वो नॉमिनेट होते थे by Bengal chamber of commerce और प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल्स। ये रिकमेंडेड, मतलब इनको यूनिवर्सिटीज, म्युनिसिपैलिटीज ये सब भी रिकमेंड कर सकते थे। तो प्रिंसिपल ऑफ रिप्रेजेंटेशन आया, मतलब ये इनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं ना। बजट डिस्कस हो सकता था, डिस्कस, और क्वेश्चंस पूछे जा सकते थे।
अब एरा स्टार्ट होगा, एरा ऑफ मिलिटेंट नेशनलिज्म। अब भाई मिलिटेंट नेशनलिज्म की जरूरत क्यों पड़ी जब मॉडरेट्स काम कर रहे थे? तो ये जो पॉलिसी थी ना परसुएशन की कांग्रेस की, इसका इन पे कोई असर हुआ नहीं और ये कंटिन्यूड रहा इनका। इसके रिस्पॉन्स में एक फीलिंग आई कि स्वराज जो है वो स्ट्रगल से आएगा, संघर्ष से ही मिलेगा हमको स्वराज। कॉन्स्टिट्यूशनल मूवमेंट में कॉन्फिडेंस लूज कर दिया इंडियंस ने। तो जो ये फीलिंग थी कि हमें फ्रीडम लानी है थ्रू स्ट्रगल, इसको बोला गया एक्सट्रीम नेशनलिज्म। और एक पार्टी थी इंडियन नेशनल कांग्रेस की जो बड़ा इसको सपोर्ट करती थी। कर्जन की रिएक्शनरी पॉलिसीज, सबसे पहला रिएक्शन क्रिएट हुआ इंडियंस के माइंड में कर्जन के सात साल के रूल में, जिस जो पूरा भरा हुआ था मिशन से, कमीशन से और ओमिशन से। इन्होंने मना कर दिया, हम तो इंडिया को नेशन मानते ही नहीं है। इंसल्ट करते थे ये इंडियन नेशनलिस्ट की, इनको लेटिंग ऑफ गैस बोलते थे इनकी एक्टिविटीज को जो ये लोग कर रहे होते थे उस वक्त कांग्रेस वाले। ये डेरोगेटरीली बोलते थे इंडियन कैरेक्टर के बारे में। एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स इनके रूल में जो आए, official secrets act, Indian universities act, फिर इन्होंने बंगाल का पार्टीशन कर दिया। तो दिमाग में डाउट बचा नहीं किसी के कि अब कुछ सॉलिड करना पड़ेगा। 1905 में जो ये डिससेटिस्फैक्शन का एटमॉस्फेयर था ये क्लाइमैक्स पे पहुंच गया जब बंगाल का पार्टीशन किया इन्होंने, और इनकी जो लैंग्वेज थी वो बहुत ही बिटर थी। इंटेंस एजिटेशंस थे पूरी कंट्री में, प्रोटेस्ट हो रहा था against the partition of Bengal and boycott of foreign goods की बात यहाँ पे होनी स्टार्ट हो गई थी काफी अर्ली टाइम पे। अब एक एग्जिस्टेंस था मिलिटेंट स्कूल ऑफ थॉट का। भाई कुछ लोग थे जैसे राजनारायण बोस, अश्विनी कुमार दत्ता, औरबिंदो घोष, बिपिन चंद्रपाल, विष्णु शास्त्री चिपलुंकर, बाल गंगाधर तिलक, इनका ये एक बैंड था नेशनलिस्ट थिंकर्स का जो बोलते थे आप थोड़ा मिलिटेंट अप्रोच डालो इस पॉलिटिकल काम में। ब्रिटिश गवर्नमेंट का डिसीजन बंगाल का पब्लिक हो गया था दिसंबर 1903 में। ऑफिशियल रीजन दिया गया कि पॉपुलेशन जो है काफी बड़ी है और बहुत बड़ा हो गया है, हमसे एडमिनिस्टर नहीं हो रहा है। रियल मोटिव ये था कि बंगाल को वीक कर दो, ये नर्व सेंटर के तौर पे उभर के आ रहा था इंडियन नेशनलिज्म के। तो इन्होंने क्या बोला कि लैंग्वेज के बेसिस पे बंगाली को बंगाल में ही माइनॉरिटी बना दो, और रिलीजन के बेसिस पे जो वेस्टर्न हाफ है that, that has, that is to be Hindu majority area. इस दिमाग देखो इनका। एंटी पार्टीशन कैंपेन जो था मॉडरेट्स के अंडर, ये जो, अ, लीडरशिप थी इस वक्त सुरेंद्रनाथ बनर्जी, के के मित्रा, पृथ्वीश चंद्र रॉय, इन सब के बीच में थी, इन सब के हाथ में थी। अब वही था इनका तो एजेंडा, पिटिशंस दो गवर्नमेंट को, पब्लिक मीटिंग्स करो, मेमोरेंडम्स दो, प्रोपेगेंडा बनाओ पैम्फलेट्स के थ्रू, न्यूज़पेपर्स के थ्रू, हिताब्दी, संजीवनी, ये बंगाली कुछ न्यूज़पेपर्स के नाम यहाँ पे दिए हुए हैं। अब देश में क्या शोर हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, इस बात से ब्रिटिशर्स को कोई मतलब नहीं है। पार्टीशन आ जाता है जुलाई 1905 में। अगस्त 7 1905, देखिए एक ना मैं आपको सजेस्ट कर रही हूँ, नॉर्मल पेपर लीजिए और उस पर सिर्फ डेट्स लिखते जाइए और एरो बनाते जाइए। जैसे यहाँ पे आया ना ये जुलाई 1905, फिर एक एरो बना के आगे अगस्त 7 1905। इससे आपके दिमाग में ना क्रोनोलॉजिकल हिस्ट्री को पढ़ेंगे तो बहुत आसान हो जाएगी।
बॉयकॉट रेजोल्यूशन, ऐसे एक एक लाइन भी ऐड कर सकते हो साथ में चाहो तो। और फॉर्मल प्रोक्लेमेशन यहाँ से स्वदेशी मूवमेंट का स्टार्ट हुआ। अब इसके आगे देखो, ये यहाँ पे नीचे अक्टूबर 16 1905, ये था दिन पार्टीशन का, और इसको डे ऑफ मॉर्निंग के तौर पे, अ, ऑब्जर्व किया गया था पूरे बंगाल में। कांग्रेस की पोजीशन इस वक्त, कांग्रेस, इंटरनेशनल कांग्रेस मीटिंग होती है 1905 में, प्रेसिडेंट थे गोखले, इन्होंने बोला हम आलोचना करते हैं बंगाल के पार्टीशन की और रिएक्शनरी पॉलिसीज की कर्जन की, और हम एक एंटी पार्टीशन और स्वदेशी मूवमेंट को सपोर्ट करते हैं। अब एक्सट्रीमिस्ट प्रोग्राम क्या था? दादा भाई नौरोजी का डिक्लेरेशन आ गया था कैलकाटा सेशन में 1906 में कि सेल्फ गवर्नमेंट और स्वराज जो है गोल है कांग्रेस का। एक्सट्रीमिस्ट ने बोला कि पैसिव रेजिस्टेंस करो in addition to Swadeshi and boycott. Voluntary organisations और कमिटीज बनी इस वक्त बहुत सारी। अश्विनी कुमार दत्त की स्वदेश बंधव कमेटी इसी टाइप के टाइम पे आई थी। स्वदेशी और नेशनल एजुकेशन प्रोग्राम आया। शांति निकेतन जो था रा-, रा-, रविंद्रनाथ टैगोर का, उससे इंस्पिरेशन लेके नेशनल कॉलेज खोला गया एक कलकत्ता में, और अरविंदो घोष को उसका प्रिंसिपल अपॉइंट किया गया। ऐसे ही नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन आया 15 अगस्त 1907 को, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लेबर अनरेस्ट और ट्रेड यूनियंस, बहुत सारी स्ट्राइक्स हुई राइजिंग प्राइसेस के इशू पे, रेशियल इंसल्ट के इशू पे। सितंबर 1905 में 250 बंगाली क्लर्क्स जो थे, अ, बर्न कंपनी हावड़ा के प्रोटेस्ट में और डेरोगेटरी वर्क रेगुलेशन के अगेंस्ट उन्होंने मार्च किया। प्रिंट्स यूनियन स्टैब्लिश हुई 21 अक्टूबर को इस फियर्स स्ट्राइक के ही बीच में। जुलाई 1906 में ईस्ट इंडिया रेलवे के लोगों ने स्ट्राइक किया। 1906 में नवाब्स ऑफ ढाका सलीमुल्ला और आगा खान ने मुस्लिम लीग की स्थापना कर दी। मतलब ये इसके साथ साथ है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो यूज किया था ब्रिटिशर्स ने to thwart the Swadeshi and boycott movement. इसी को यहां से ये डिवाइड स्टार्ट हो जाएगा। अब एनल किया गया, खत्म किया गया पार्टीशन वाली बात को 1911 में। किस वजह से? रेवोल्यूशनरी टेररिज्म को कंटेन करने की वजह से। अब एनलमेंट की वजह से मुस्लिम पॉलिटिकल एलिट को बड़ा धक्का लगा, क्योंकि ये वहां पे उनको सपोर्ट करना स्टार्ट कर दिया था। यहाँ पे डिसाइड हुआ कि शिफ्ट करो कैपिटल टू दिल्ली, और it was associated with Muslim glory also, लेकिन मुस्लिम्स इससे कोई खास खुश नहीं हुए। बंगाल एंड ओडिशा को बंगाल से बाहर निकाला गया और असम को एक सेपरेट प्रोविंस बनाया गया। फिर आया सूरत स्प्लिट दिसंबर 1907 में। दो इवेंट्स जो थे ये अनकनेक्टेड नहीं थे। इस वक्त रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज भी काफी मोमेंटम पे थी। एक्सट्रीमिस्ट चाहते थे 1907 में का जो सेशन है वो नागपुर में हो और तिलक या फिर र-, अ, लाजपत राय को इसका प्रेसिडेंट बनाया जाए, और ये जो स्वदेशी बॉयकॉट और नेशनलिज्म की बात हो रही है इस पे काफी एम्फेसिस किया जाए। मॉडरेट्स चाहते थे सेशन हो सूरत में, जिससे कि अगर सूरत में सेशन होगा तो तिलक को एक्सक्लूड कर दिया जाएगा, क्योंकि होम प्रेसिडेंसी में, होम कॉन्स्टिट्यूएंसी में आप प्रेसिडेंट नहीं बन सकते हो। उनको रास बिहारी घोष चाहिए थे प्रेसिडेंट, और वो चाहते थे इसको ड्रॉप कर दो रेजोल्यूशन को, स्वदेशी बॉयकॉट और नेशनल एजुकेशन वाले मुद्दे को। इस तरीके से इनमें काफी लड़ाई झगड़े हो गए और एक स्प्लिट इनेविटेबल हो गया।
गवर्नमेंट का रिप्रेशन, गवर्नमेंट कहाँ चुप बैठेगी इस टाइम पे, वो मासिव अटैक कर देंगे एक्सट्रीमिस्ट पे। पांच नए लॉ ले आए ये लोग एंटी गवर्नमेंट एक्टिविटी चेक करने के लिए, seditious meeting act, newspapers act, criminal law amendment act, press act, बहुत सारे। तिलक कोट जो थे मेन एक्सट्रीमिस्ट लीडर, इनको इन्होंने 1909 में सेडिशन का चार्ज लगा दिया इनके ऊपर कि इन्होंने केसरी में कुछ लिखा, इनका न्यूज़पेपर था about a bomb thrown by Bengal revolutionaries in Muzaffarpur, और जिसकी वजह से दो इनोसेंट यूरोपियन विमेन की डेथ हो गई थी। हम रेवोल्यूशनरी एक्टिविटी सब अलग से पढ़ेंगे, पर यह तो सब चीजें पैरेलल चल रही हैं ना। 1908 के बाद थोड़ा डिक्लाइन हो गया है मूवमेंट। 1914 में तिलक को रिलीज किया गया और इन्होंने फिर से मूवमेंट के थ्रेड्स अपने हाथ में उठाए। मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स आते हैं इस वक्त 1909 में। अक्टूबर 1906 में मुस्लिम एलिट्स का एक ग्रुप, जिसको शिमला डेपुटेशन बोलते हैं, आगा खान इनको लीड कर रहे थे, लॉर्ड मिंटो से मिले और उन्होंने कहा हमें सेपरेट इलेक्टोरेट चाहिए मुस्लिम्स के लिए। ये रिफॉर्म्स जो थे ये वॉइसरॉय थे इस वक्त लॉर्ड मिंटो और सेक्रेटरी ऑफ state थे जॉन मॉर्ले। इन्होंने कहा चलो कुछ रिफॉर्म्स दे देते हैं आपको। इलेक्टेड मेंबर्स जो थे उनका नंबर इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल और प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में बढ़ाया गया। नॉन ऑफिशियल मेजोरिटी लाई गई, लेकिन कुछ नॉन ऑफिशियल्स नॉमिनेटेड थे, इलेक्टेड नहीं थे, तो ओवरऑल नॉन इलेक्टेड मेजोरिटी ही थी। इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में 69 मेंबर्स में से 37 जो थे ऑफिशियल्स थे और इनमें से 32 नॉन ऑफिशियल्स थे। 5 नॉमिनेट करने थे और 27 इलेक्टेड नॉन ऑफिशियल्स में से 8 सीट रिजर्व की गई for Muslims under separate electorates, मतलब सिर्फ मुस्लिम्स ही वोट करेंगे यहाँ पे मुस्लिम कैंडिडेट्स के लिए। और 4 सीट्स रिजर्व की गई ब्रिटिश कैपिटलिस्ट के लिए, 2 लैंडलॉर्ड्स के लिए, 13 आई under general electorate. Elected members were to be indirectly elected. Local bodies जो हैं वो इलेक्ट करेंगी एन इलेक्टोरल कॉलेज जो कि इलेक्ट करेगा मेंबर्स ऑफ प्रोविंशियल लेजिस्लेचर्स, और बाद में जो इलेक्ट करेंगे मेंबर्स ऑफ सेंट्रल लेजिस्लेचर। इसके अलावा सेपरेट इलेक्टोरेट्स ऑफ मुस्लिम्स के अलावा representation in excess of the strength of their population Muslims के अकॉर्डिंग, मतलब जितनी उनकी स्ट्रेंथ होगी उस हिसाब से उनको फिर, अ, रिप्रेजेंटेशन दिया जाएगा। और इनकम क्वालिफिकेशन जो था मुस्लिम्स का उसको कम रखा गया हिंदूज से। लेजिस्लेचर्स की पावर दोनों सेंट्रल और प्रोविंसेस पे बढ़ाई गई और लेजिस्लेचर्स अब रेजोल्यूशंस पास कर सकते थे जो एक्सेप्ट या नहीं भी एक्सेप्ट हो सकते थे, क्वेश्चंस पूछ सकते थे, सप्लीमेंट्रीज हो सकती थी, वोट हो सकते थे सेपरेट आइटम्स पे बजट में, और budget as a whole vote नहीं किया जा सकता था। ये वाली पावर अभी भी नहीं मिली थी। और एक इंडियन को वाइसरॉय के एग्जीक्यूटिव काउंसिल में अपॉइंट किया गया और सत्येंद्र सिन्हा थे ऐसे पहले इंडियन अपॉइंट होने वाले 1909 में।